डंपर के बारे में सारा ही कुछ देख लिया था, क्वेश्चंस के साथ ही सब कुछ ही देखा था। कल एक क्वेश्चन में प्रॉब्लम था, कौन सा क्वेश्चन है अभी हम देखते हैं, एवीए वाला क्वेश्चन, हाँ ये वाला, ये जो क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, ठीक है, ये जो क्वेश्चन नंबर थर्टीन है ये एनसीएल का क्वेश्चन है और एनसीएल ने इसका आंसर बी ही दिया है, ठीक है, लेकिन इसमें कुछ प्रॉब्लम है। इसमें प्रॉब्लम ये है कि इसमें बेल्ट कन्वेयर भी सही होगा, ठीक है, इसमें बेल्ट कन्वेयर भी सही होगा, तो इसमें ऑप्शन ई देके आपको एडिटेड फॉर्म में मिल जाएगा बोथ ए एंड बी, ठीक है, यहाँ पर आपका बोथ ए एंड बी सही है, तो ऑप्शन ई करके साइड में जहाँ कॉपी मेंटेन करते हैं वहाँ बोथ ए एंड बी कर लें, ठीक है। बी का जो आपका कि क्वेश्चन नंबर थर्टीन में एनसीएल ने गलती की थी, ठीक है, तो जो इसका आंसर होगा वो बोथ है ए एंड बी हो जाएगा, क्योंकि रेगुलेशन में बेल्ट कन्वेयर के बारे में भी दिया हुआ है कि उसमें भी एवीए लगाया जाएगा, ठीक है। रेफरेंस इसका आप देख लें, बेल्ट कन्वेयर वाला जो रेफरेंस आपको मिलेगा वो आपको मिलेगा रेगुलेशन 97 का 5 में, ठीक है, रेगुलेशन 97 का 5, सब रेगुलेशन 5 में, ठीक है। सीएमआर रेगुलेशन 97 का सब रेगुलेशन 5 में आपको ये रेफरेंस मिल जाएगा कि बेल्ट कन्वेयर भी सही है, ठीक है, तो बेल्ट कन्वेयर भी सही है प्लस आपका ये व्हीकल यूज्ड इन माइंस भी सही है, तो दोनों ही ऑप्शन इसमें सही है, ठीक है। तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो बोथ ए एंड बी हो जाएगा। ई नंबर ऑप्शन देके बोथ ए एंड बी कर दीजिएगा और रेगुलेशन का रेफरेंस भी आपको दे दिया गया है, ठीक है। रेगुलेशन का जो रेफरेंस है वो रेगुलेशन 97 का 5 है, ठीक है। तो सभी लोग इसको अच्छा से ध्यान से थोड़ा सा देख लें। ये एनसीएल का क्वेश्चन था लेकिन उन्होंने जो ऑप्शन दिया था वो गलत दिया था, ठीक है। ऑप्शन बी उन्होंने टिक मार्क किया था जो कि गलत है, ठीक है। तो कल जो क्वेश्चन बताया, बताया गया था audio visual alarm used in, ठीक है, तो ये एनसीएल जूनियर ओवरमैन 2018 का क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन ही एक, एक तरह से देखिए तो जो ऑप्शन है वो, वो गलत है, ठीक है। एनसीएल का क्वेश्चन है लेकिन उन्होंने गलती की थी इसमें, तो जो इसका आंसर होना चाहिए था वो दोनों ही होना चाहिए, ठीक है, बोथ बेल्ट भी और व्हीकल्स यूज्ड इन माइंस दोनों ही होने, होने इसमें चाहिए था। इसमें एक ऑप्शन अलग से ई जोड़ के बोथ ए एंड बी लिख लीजिए। सारे क्वेश्चन कल हमने डंपर के हिसाब से देख लिया था और सोवेल हमने कल स्टार्ट किया था, ठीक है। तो सोवेल का थोड़ा सा ग्लिम्स आपको मिल चुका है, ठीक है, सोवेल का थोड़ा सा ग्लिम्स मिल चुका है। अब थोड़ा सा सोवेल के बारे में हम थोड़ी सी चर्चा और कर लेते हैं, ठीक है। कल लास्ट का क्लास में ही डिस्कस हुआ था तो शायद थोड़ा बहुत समझने में तकलीफ हुआ होगा, तो इसे हम लोग फिर से एक बार थोड़ा सा देख लेते हैं, ठीक है। तो पार्ट्स के नाम तो चूंकि हम लोग हाँ हमने कल देख ही लिया था कि इसे हम क्रॉलर माउंटेड चेन, ये हमारी क्रॉलर चेन हो गई है, ठीक है।
और ऊपर के जो आ, मतलब कि दो यहाँ पे लगे हैं उन्हें हम रोलर बोलते हैं, प्लस ये नीचे में भी रोलर्स होते हैं। नाइन रोलर्स थे कल हमने देखा था, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, ठीक है, और ऊपर में दस ग्यारह, टोटल रोलर एक साइड के हो गए ग्यारह। तो उसी तरह उसी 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 तरीके के ग्यारह रोलर उस साइड भी होंगे, तो टोटल बाईस रोलर हैं इस इस जो वोल्वो की जो व्हीकल है ये ये SHOVEL जो हमारी है <clears throat> इसमें टोटल ट्वेंटी टू रोलर है, ठीक है। और स्प्रोकेट कितने हैं इसमें, स्प्रोकेट इसमें कितने हैं, स्प्रोकेट यहाँ पे कल हमने देखा था एक स्प्रोकेट यहाँ है, एक स्प्रोकेट यहाँ है, ठीक है। इस ये ये वाला जो स्प्रोकेट है इसमें क्या है कि हाइड्रोलिक मोटर लगा हुआ है, ठीक है। ये हमारा ड्राइविंग टाइप से होता है, ये हमारा ड्राइविंग होता है, और जो हमारा एक इस साइड में जो है ये हमारा ड्रिवन है, ठीक है। ये हमारा क्या है, ड्रिवन, ये ड्राइव किया जाता है बाय the driving motor, ठीक है। ड्राइविंग हाइड्रोलिक मोटर के द्वारा ड्रिवन है ये, ठीक है, ड्राइव किया जाता है। तो इसे हम आइडलर भी बोलते हैं, ठीक है। यहाँ यहाँ का जो स्प्रोकेट होता है इसे हम आइडलर बोलते हैं, ठीक है। ये तो हमारा ट्रैक मोटर है, ठीक है। तो सेम इसी तरह का जो असेंबली होता है वो उस साइड वाले ट्रैक में भी होता है, उसमें भी एक मोटर होता है, ठीक है। देखिए यहाँ पे है, यहाँ पे आपको दिख रहा होगा दो मोटर हो गए, हाइड्रोलिक मोटर, ठीक है। तो कल जो हम लोग जो हम लोग डिस्कशन कर रहे थे वो हम लोग ये कर रहे थे कि यहाँ पर भी एक फोर स्ट्रोक डीजल इंजन होता है, ठीक है। इसका मतलब कि डीजल का यूज हो रहा है इसमें, इस गाड़ी में डीजल चाहिए, ठीक है। फोर स्ट्रोक डीजल इंजन है, किस लिए है, ताकि ये जो पंप है पंप को रन कर सके। पंप को पावर कौन देगा, डीजल इंजन पावर देगी, ठीक है। तो जब यहाँ पर पंप है तो इसका मतलब कहीं ना कहीं टैंक भी होगा, ठीक है, जहाँ से वो पंप का काम क्या है, सक्शन करना और डिस्चार्ज करना। तो यहाँ से ये सक करके कहीं ना कहीं डिस्चार्ज कर रहा होगा। तो पंप है तो पंप का मतलब सक्शन और डिस्चार्जिंग है, तो वो कहाँ से कर रहा होगा, तो ये हाइड्रोलिक टैंक है, ठीक है। ये हाइड्रोलिक टैंक है, ये हाइड्रोलिक टैंक है, इसमें हाइड्रोलिक ऑयल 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 भरा हुआ है जो कि पंप खींचता है, रेसिप्रोकेटिंग नेचर का पंप है और वो उसे प्रेशर पे खींचता है, ठीक है। पावर कहाँ से मिलती है, डीजल इंजन से मिलती है। कौन सी इंजन है, फोर स्ट्रोक डीजल इंजन है, ठीक है। तो हमने समझ लिया था कि फोर स्ट्रोक डीजल इंजन से पावर लेता है कौन, पंप लेता है। पंप फिर क्या करता है, प्रेशर बनाता है, कहाँ से लिक्विड लेके, हाइड्रोलिक टैंक से लिक्विड लेके, ठीक है। तो फिर प्रेशराइज्ड यहाँ से फिर सक्शन करके और इधर से डिस्चार्ज करता है, किसके पास, ये कंट्रोल वाल्व के पास डिस्चार्ज कर देता है, ठीक है। डिस्चार्ज कहाँ पे करता है, ये यहाँ से खींचता है जब जो, तो उसके बाद ये फिर डिस्चार्ज कर देता है कंट्रोल वाल्व के पास, ये डिस्चार्ज कर देता है, ठीक है। इसका जो डिस्चार्ज एंड है वो कंट्रोल वाल्व के पास जाता है। फिर कंट्रोल वाल्व जहां जहां रिक्वायर होता है वहां वहां हाइड्रोलिक प्रेशर को पहुंचा देता है ताकि हाइड्रोलिकली वर्क किया जाए, ठीक है। तो हाइड्रोलिकली वर्क कहाँ कहाँ किया जा सकता है, वो हाइड्रोलिक मोटर के पास पहुंचाता है, ठीक है, जो कि चलने में काम आता है, इसका ट्रैक का चलने में, ठीक है, क्रॉलिंग करता है, मार्चिंग करता है, ठीक है।
नेक्स्ट है कहाँ पे काम आता है, ये स्विंग करता है 360 डिग्री। जब स्विंग करता है मोटर, यहाँ पर टर्न टेबल के अलोंग जब ये स्विंग करता है तो 360 डिग्री उसमें का, उसमें काम आ जाता है। बूम, बूम जब ये अपना हिलाता है उस समय काम आता है। बकेट, बकेट में जब क्राउडिंग फोर्स लगाता है बकेट को भरने के लिए तो उस समय फोर्स लगा के भरता है तो उस समय काम आता है, ठीक है। तो तरह तरह के वर्क जो हाइड्रोलिकली डन होते हैं वो यही सब प्रेशर से होता है, that is hydraulic pressure से किया जाता है, ठीक है। तो कैसे किया जाता है वो आज हम वर्किंग के बारे में जानेंगे इसका अच्छा, अच्छा तरीके से कि ए, क्या होता है ऐसा, किस तरह से प्रेशर लगा के SHOVEL हाइड्रोलिक से किस तरह से प्रेशर, हाइड्रोलिक प्रेशर को यूज करते हुए काम करता है। ये हमारा पंप है, ठीक है। ये जो आपको P one plus P two करके दिखाया गया है ये हमारा पंप है, ठीक है। दो, दो पंप है हमारा यहाँ पे और ये दोनों ही पंप सीरीज में कनेक्टेड है, ठीक है। ये दोनों ही पंप सीरीज में कनेक्टेड है, एक छोटा है और एक बड़ा है अकॉर्डिंग टू their capacities, ठीक है। तो why they are connected in series, ठीक है, ये सीरीज में कनेक्टेड क्यों है? क्योंकि हमें ज्यादा प्रेशर चाहिए, ठीक है। हमें क्या चाहिए? ज्यादा प्रेशर चाहिए, ना कि ज्यादा क्वांटिटी चाहिए। हमें प्रेशर चाहिए हाइड्रोलिक वर्क करवाने के लिए, ठीक है। हाइड्रोलिकली वर्क होता है यहाँ पे तो वो प्रेशर पे होता है, तो हाइड्रोलिक प्रेशर जनरेट करना होता है, इसीलिए हमें ज्यादा प्रेशर चाहिए ना कि क्वांटिटी, ठीक है, ना कि क्वांटिटी। इसलिए हमारा पंप P1 और P2 series में कनेक्टेड है, ठीक है। जब हमें ज्यादा क्वांटिटी की रिक्वायरमेंट होगी, ठीक है, जब हमें ज्यादा क्वांटिटी की रिक्वायरमेंट होगी तो हम क्या करते हैं, पंप्स को पैरेलल में कनेक्ट कर देते हैं। पंप्स को हम लोग पैरेलल में कनेक्ट कर देते हैं। उस समय अगर होता है ऐसा P1 और P2 को कनेक्ट करना होता है P1 plus P2, तो हम लोग क्या करेंगे, जब क्वांटिटी के क्वांटिटी की रिक्वायरमेंट ज्यादा होगी तो हम लोग पैरेलल में कनेक्ट कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ हमारा पंप सीरीज में कनेक्टेड है और वो जब प्रेशर बनाता है तो किसको, किसके पास वो है ना भेज देता है, वो भेज देता है कंट्रोल वाल्व के पास। ये देखिए कंट्रोल वाल्व है, ठीक है। अलग अलग लीवर वहां पर रहेगा, सारा सारा लीवर अलग अलग तरीके से ऑपरेटेड होता है, ठीक है। जहां पर जिसको भी चाहिए प्रेशर वहां पर हाइड्रोलिक प्रेशर वहां पर भेज देता है। बूम में चाहिए तो बूम में भेजेगा, डीपर स्टिक में चाहिए तो डीपर स्टिक के पास भेजेगा, बकेट को चाहिए तो बकेट के पास भेजेगा, स्विंग मोटर में चाहिए 360 डिग्री घूमने के लिए तो वहां पर वहां पर भेजेगा। जब उसे क्रॉलिंग के लिए चाहिए या फिर मार्चिंग के लिए चाहिए तो फिर वो दोनों मोटर के पास भेज देगा ट्रैक में, ठीक है, क्रॉलर क्रॉलर ट्रैक में भेज देगा, ठीक है। तो ये सब हमने कल समय कल अच्छी तरीके से समझा था। देखिए यहाँ पर हाइड्रोलिक जा रही है, ठीक है, हाइड्रोलिक फ्लूइड जो है वो मोटर के पास जाता हुआ दिख रहा है यहाँ पे, ठीक है। इसका सर्किट है। वर्किंग के बारे में आज हम जानेंगे अच्छी तरीके से, ठीक है। ये हमारा मोटर रहता है यहाँ पे, टर्न टेबल बोलते हैं इसे हम, ठीक है, इसे हम टर्न टेबल बोलते हैं। कल इसके बारे में हमने जाना था, ठीक है। T U R N turn T A B L E table, ठीक है, टर्न टेबल है ये। इसके अराउंड क्या होता है, हमारा जो SHOVEL होता है वो 360 डिग्री मूव करता है, ठीक है। कितना मूव करता है, 360 डिग्री।
360, ठीक है, दिख रहा है अच्छा से, ठीक है। तो 360 डिग्री ये हमारा मूव करता है टर्न टेबल के अलोंग, ठीक है। यहाँ पर भी, यहाँ पर भी हमारा एक स्विंग मोटर रहता है, स्विंग हाइड्रोलिक मोटर, ठीक है। चलिए आज हम मैकेनिज्म देखते हैं कि हाइड्रोलिक किस तरह से अपना काम, काम करता है, ठीक है। हमने तो इलेक्ट्रिक मोटर को, मतलब इलेक्ट्रिक मोटर देखे हैं किस तरह से इलेक्ट्रिक मोटर काम करता है, ठीक है। डीजल मोटर भी देखे हैं कि डीजल किस तरह से, डीजल मोटर किस तरह से काम करता है, फोर स्ट्रोक इंजन में हमने अच्छे तरीके से देखा है, ठीक है। अब हम देखते हैं कि ये हाइड्रोलिक मोटर किस तरह से अपना काम करता है, ठीक है। तो अच्छे तरीके से सब कोई तैयार हो जाइए और थोड़ा सा दिमाग शांत करके बैठिएगा, आराम, बहुत हल्की सी चीज़ है, समझ में आ जाएगी फटाक से, ठीक है। ठीक है, तो फर्स्ट ऑफ ऑल समझिए कि कोई स्लाइडिंग, मतलब कि यहाँ पर ऑब्जेक्ट यहाँ पर रखा हुआ है, एक एंगल पर है, ठीक है, तो एंगल पर है और एंगल के ऊपर आप अगर फोर्स लगा रहे हैं, कोई भी ऑब्जेक्ट अगर एक एंगल पर, एंगुलर सरफेस पर फोर्स लगाएगा तो क्या होगा, वो स्लाइड हो जाएगा। किस साइड में स्लाइड होगा, लेटरल डायरेक्शन में स्लाइड हो जाएगा, ठीक है। लेटरल डायरेक्शन मतलब कि वो तिरछा डायरेक्शन में स्लाइड कर जाएगा। अगर यहाँ पर इस तरह का तिरछा सरफेस पर अगर आप फोर्स लगाइएगा तो ये स्लाइड होकर नीचे की तरफ खिसक जाएगा, ठीक है। अगर ऐसा सरफेस है, ठीक है, हॉरिजॉन्टल सरफेस है, उस समय अगर हम यहाँ पर फोर्स लगा रहा है कोई ऑब्जेक्ट तो क्या होगा, वो खिसकेगा नहीं खिसकेगा, ठीक है। जो आप फोर्स लगाइएगा वो टोटल फोर्स काम करेगा इसका ऊपर, वर्टिकली इसका ऊपर जाएगा, यहाँ पर इस पोर्शन पे जाके फोर्स लगाएगा अच्छी तरीके से। लेकिन जब ऑब्जेक्ट इंक्लाइंड होता है तो क्या होता है, वो जब फोर्स लगाएगा, ठीक है, वर्टिकल, वर्टिकल जब फोर्स लगाएगा तो वो खिसक जाता है, वो लेटरल डायरेक्शन की तरफ खिसक जाता है। यहाँ लिखा हुआ भी है कि when an above force is applied on an inclined surface, जब हम एक अबव फोर्स को अप्लाइड करते हैं इंक्लाइंड सरफेस पे, a downward sliding lateral force is created, ठीक है। Sliding lateral force, lateral means side, side की तरफ खिसक जाता है। ये जो फोर्स हम लगाए हैं वर्टिकल में, लेकिन ये खिसक के चल जाएगा इस साइड में, क्यों? क्योंकि सरफेस हमारा इंक्लाइंड है, ठीक है। ये हमारा बेसिक कंसेप्ट हुआ, ठीक है, समझ लिया हमने इसे। नेक्स्ट, ये क्या बोल रहा है, ये क्या बोल रहा है, ये बोल रहा है इन ए मोटर, ठीक है, oil pressure pushes against the angled surface. बोल रहा है कि एक मोटर में, हाइड्रोलिक मोटर ले लीजिए, तो उसमें क्या होता है कि ऑयल का प्रेशर रहता है, ठीक है, हाइड्रोलिक ऑयल का प्रेशर रहता है वहां पे। तो क्या बोल रहा है, in a motor oil pressure pushes against the angled surface. अगर ऑयल प्रेशर एंगल्ड सरफेस पे, जैसा कि आपको पिछले में बताया गया था कि कोई भी एंगल्ड सरफेस है, ठीक है, एंगल्ड सरफेस है इस तरह की, एंगल्ड सरफेस पे पुश कर रहा है तो क्या होगा, against the angled surface creating a downward sliding lateral force which becomes a rotational force, ठीक है। तो बोल रहा है कि जब हम एक एंगल्ड, एंगल्ड सरफेस पर एक, कोई भी फोर्स, वर्टिकल फोर्स लगाते हैं तो क्या होता है, वो एक डाउनवर्ड स्लाइडिंग फोर्स बन जाता है, ठीक है, इस तरह हो जाकर स्लाइड कर जाएगा वो, ठीक है। फोर्स हम लगा रहे हैं वर्टिकल, लेकिन वो स्लाइड कर जाएगा कुछ देर में, क्योंकि सरफेस हमारा एंगल्ड है, ठीक है, सरफेस हमारा एंगल्ड है, तो क्या होगा कि वो जो हमारा इस साइड में मूव कर जाएगा, ठीक है, फोर्स हमारा इस साइड में मूव कर जाएगा। और बोल रहा है कि lateral force which becomes rotational force, और ये ये रोटेशनल फोर्स बन जाएगा, ठीक है। तो हम देखते हैं रोटेशनल फोर्स किस तरह से बन जाता है। फर्स्ट ऑफ ऑल आपका कंसेप्ट क्लियर हो गया कि कोई भी चीज अगर एंगल्ड सरफेस पे है तो उसे अगर हम फोर्स लगाएँगे, वर्टिकल फोर्स लगाएँगे, तो वो लेटरल की तरफ खिसक जाएगी, ठीक है। इस पर मतलब सबको बिलीव है सबका कि ये इस तरह का होगा, ठीक है। देख के भी लग रहा है कि अगर हम एंगल सरफेस पर अगर हम कोई भी वर्टिकल फोर्स लगाएँगे तो वो स्लाइड कर जाएगा और downward sliding force that is lateral force बन जाएगा वो, ठीक है। ये हमने समझ लिया। अब समझिए हाइड्रोलिक, हाइड्रोलिक, हाइड्रोलिक मोटर किस तरह से काम करता है, ठीक है। ये यहाँ पे, यहाँ, यहाँ पे देख लीजिए कैसा रहता है, ठीक है। ये हमारा एंगल, एंगल थोड़ा सा सरफेस जो हमारा होता है वो एंगल रहता है, ठीक है। नेक्स्ट ये वाला देखिए और प्रिसाइजली दिखाया गया है, ठीक है, ये वाला देखिए, ये खास करके, ठीक है, मोटर का पार्ट है ये, ये वाला शाफ्ट है, ठीक है, ये शाफ्ट है जो घूमेगा, तो इसके साथ हमारा कनेक्टेड रहता है, ट्रैक वाला जो मैकेनिज्म होता है वो, वो है ना कनेक्टेड रहता है, तो वो घूमना शुरू हो जाता है। ये शाफ्ट का काम है घूमना, राउंड राउंड घूमना, ठीक है। तो शाफ्ट, शाफ्ट का काम है राउंड राउंड घूमना, लेकिन राउंड राउंड घुमाने के लिए हमारा फोर स्ट्रोक इंजन में क्या था, वो हमारा पिस्टन था, रेसिप्रोकेटिंग मोशन होता था, तो शाफ्ट क्रैंक शाफ्ट घूमता था राउंड एंड राउंड। यहाँ पर क्या है, ठीक है, यहाँ पर क्या है हम देखते हैं, ठीक है, अच्छी तरह तरीके से देख के समझेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर मेरा क्या है कि यहाँ पर एक इसे हम बोलते हैं स्वैस प्लेट, ठीक है, जो इंक्लाइंड है, हिंज्ड है, स्प्रिंग रहता है इसमें, ठीक है, स्प्रिंग रहता है और ये हिंज्ड है, इसे इसे रखा गया है हिंज्ड, हिंज्ड रखा गया और ये ऐसे करके इंक्लाइंड ही रहेगा, ठीक है, इंक्लाइंड रहेगा। इसका नाम क्या है, इसका नाम है स्वैस प्लेट। इसका, इसका नाम क्या है हमारा, इसका नाम है स्वैस प्लेट, ठीक है, एस डब्ल्यू सब कुछ लिखा हुआ, ठीक है, परेशान होने की जरूरत नहीं, स्वैस प्लेट नाम है, ठीक है, ये इंक्लाइंड है, ठीक है, स्वैस प्लेट जो है वो इंक्लाइंड है, ठीक है, हमने इसका नाम जान लिया, ठीक है, और जानते हैं इसके बारे में और क्या है। और ये वाला जो पूरा जो इसको बोला जा रहा है, इसको बोला जाता है सिलिंड्रिकल ब्लॉक, ठीक है, इसको हमें बोलते हैं सिलिंड्रिकल ब्लॉक, यहाँ लिख देते हैं सिलिंड्रिकल ब्लॉक, ठीक है, सिलिंड्रिकल ब्लॉक है ये। सिलिंड्रिकल ब्लॉक है टोटल जो ये है इसका नाम क्या है, सिलिंड्रिकल ब्लॉक, ठीक है। अब सिलिंड्रिकल ब्लॉक में आपको क्या क्या दिख रहा है, ठीक है, सिलिंड्रिकल ब्लॉक का अंदर में आपको क्या क्या दिख रहा है। सिलिंड्रिकल ब्लॉक के अंदर में आपको दिख रहा होगा कि इसमें कुछ पिस्टन है, ठीक है। ये वाला जो है ना जगह आपको यहाँ पर दिख रहा है ऐसा ऐसा, एक है, ये दो है, ये यहाँ पर तीन है, फिर पीछे भी है, राउंड राउंड है ये, तो इसका पीछे पीछे भी है, इधर भी है, इधर भी है, ठीक है। सात आठ, कम से कम कितने हैं, कम से कम आठ को तो है ही लग रहा है यहाँ से देखिए, ठीक है। तो आठ को मान के चलते हैं कि इसमें इसमें क्या है, पिस्टन है, ठीक है, ये पिस्टन है। और कैसा पिस्टन है, ये ऐसा करके है, ठीक है, ये वाला समझिए जैसा फोर स्ट्रोक इंजन में था। और इसका अंदर एक प्लंजर है, ठीक है, प्लंजर, ये पिस्टन और प्लंजर एक ही होता है, डाया का अंतर होता है कुछ, ठीक है, ऐसा है। ये क्या कर रहा है, ऊपर नीचे जा रहा है, ठीक है, ये इधर जा रहा है और इधर जा रहा है, ठीक है। क्यों क्यों जाएगा इधर, पहले आप कंस्ट्रक्शन देख लीजिए कि इस तरह का कंस्ट्रक्शन है, ठीक है। यहाँ पर जो इतना सारा इतना सारा जो है ये है, ये है, ये है, ये है, इसका पीछे पीछे बहुत सारा राउंड राउंड करके दिया गया है, ठीक है, राउंड करके दिया गया। तो ये ऐसा ही मतलब कि जिसका इसका जो कंस्ट्रक्शन है वो ऐसा ही है, ठीक है। वो सिलेंडर मतलब सिलेंड्रिकल टाइप से है और उसके अंदर में क्या है, प्लंजर लगा हुआ, ठीक है। तो ये आगे पीछे आगे पीछे वो सिलेंड्रिकल ब्लॉक में करेगा, ठीक है। ये पूरा एक एक बड़ा सा सिलेंडर है, फिर उसके अंदर छोटा छोटा सिलेंडर है, ठीक है। इसे मिटा देते हैं, फिर थोड़ा सा फील फील लेके देखते हैं। हम्म, तो हमने क्या कहा था, ये एक एक तो ये बड़ा वाला सिलेंडर हो गया, सिलेंडर शेप है, बड़ा वाला तो दिख ही रहा है कि हाँ हमारा ये सिलेंडर शेप का है, ठीक है। इसे हम छोड़ देते हैं। इसका अंदर भी देखिए जितना भी छोटा छोटा है सब सिलेंडर शेप में है, ठीक है, सब सब सिलेंडर शेप में है और सब एक दूसरे में डिप कर रहे हैं, ठीक है। ये जो ये जो आपका सिलेंडर बना हुआ है, इसमें ये वाला पिस्टन ऊपर इधर जा रहा है, आगे और पीछे, ठीक है, ऊपर नीचे ऊपर नीचे कर रहा है, डिप कर रहा है। ये वाला भी जो है ना सिलेंडर है, तो ये वाला जो पिस्टन है इसमें ऊपर नीचे ऊपर नीचे कर रहा है। ये वाला जो सिलेंडर है इसमें ये वाला जो पिस्टन है ये ऊपर नीचे ऊपर नीचे कर रहा है, ठीक है। इसी तो इसी तरह का जितना भी इसमें सिलेंडर है, ठीक है, सब इसमें ऊपर नीचे ऊपर नीचे करेगा। लेकिन क्यों करेगा, फोर्स तो उसको कोई कहीं न कहीं से तो फोर्स उसको मिलना चाहिए, तभी ना वो सिलेंडर ऊपर नीचे ऊपर नीचे करेगा। जो फोर स्ट्रोक डीजल इंजन में था वहां भी जो हमारा सिलेंडर था वो अप डाउन अप डाउन कर रहा था, ठीक है, वो अप डाउन करता था, ठीक है। ये हमारा ऐसे करके सिलेंडर था, ठीक है, इसके अंदर में हमारा क्या था, प्लंजर था, ठीक है, ऐसे करके प्लंजर इसे क्रैंक, इसमें कनेक्टिंग रॉड से क्रैंक शाफ्ट में जुड़ा हुआ था, ठीक है। तो ये क्या करता था, अप डाउन करता था, ठीक है, अप डाउन करता था। क्यों क्यों करता था, जब इसमें ऑयल ऑयल जब भरता था तब ये ऊपर से नीचे आ जाता था, फिर इनर्शिया से ऊपर की तरफ जाता था, ठीक है। फिर क्या होता था, एक्सपेंशन स्ट्रोक होता था, फिर से ये नीचे की तरफ आता था, ठीक है, फिर से ये नीचे की तरफ आता था। फिर क्या होता था कि एग्जॉस्ट का स्ट्रोक होता था तो वो धुआँ निकाल देता था, तो उसके लिए फिर से ऊपर की तरफ जाता था, ठीक है। तो इसमें कुछ फंक्शन होता था तब ये ऊपर नीचे ऊपर नीचे होता था। तो यहाँ पर भी कुछ ना कुछ होता होगा तभी ये ऊपर और नीचे जाएगा। तो इसमें क्या होता है कि ये जो इस, इसमें खाली खाली जगह होता है यहाँ पे, यहाँ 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 सब सब जगह जो गोल गोल है, ये गोल सा है, तो यहाँ पर जगह होता है खाली खाली। इसमें क्या होता है, हाइड्रोलिक ऑयल जाता है। हाइड्रोलिक ऑयल जाता है किस, मतलब किस तरह से जाता है, प्रेशर में जाता है, ठीक है। जो भी हाइड्रोलिक ऑयल आता है वो यहाँ पर प्रेशर से घुसता है। इस सारा जो यहाँ पर चैम्बर होता है, पाइप जो होता है, पाइप आता है, यहाँ पाइप हाइड्रोलिक ऑयल घुसता है यहाँ से, ठीक है। हाइड्रोलिक ऑयल इधर से आ रहा है और ये प्रेशर में रहता है, पूरा पूरा प्रेशर में रहेगा और ये घुसता है इसमें। तो जैसे ही हाइड्रोलिक ऑयल आके यहाँ पर प्रेशर लगाता है, ठीक है, इन सब सिलेंडर के ऊपर प्रेशर लगाता है, तो ये सब सिलेंड्रिकल ब्लॉक, मतलब छोटा छोटा जो, जो है ना सिलेंडर है यहाँ पर अंदर में है, उसके अंदर क्या है, पिस्टन है, ठीक है। तो, तो सिलेंडर जो आता है हाइड्रोलिक ऑयल जो आता है, एच ओ कर देते हैं इसे हम, हाइड्रोलिक ऑयल आया प्रेशर में आया, तो वो क्या किया कि ये सब जो पिस्टन है, पिस्टन पर प्रेशर लगाया, ठीक है, पिस्टन पर प्रेशर लगाया, तो सारा पिस्टन प्रेशर कहाँ लगाया, एक हिंज बना हुआ है स्वैश प्लेट, उसका ऊपर लगाया। ये गोल सा है, ठीक है, लाइन नहीं, ये पूरा गोल है, ठीक है। एज्यूम कीजिए थ्री डी में ये प्लेट पूरा गोल है, ये वाला सिलेंडर का ब्लॉक भी गोल है, और इस साइड में चार दिख रहा है, पीछे भी चार होगा इसमें, छोटा छोटा जो, जो पिस्टन है पीछे भी चार चार, कम से कम आठ होगा इसमें, ठीक है, या छह अगर है तो छह छह बारह होगा, ठीक है। अकॉर्डिंग टू दी जो हमको मूवमेंट चाहिए उस तरह का हिसाब से इसका पिस्टन डिजाइन किया हुआ होता है। तो इसमें क्या होता है कि हाइड्रोलिक ऑयल लगाया इसमें प्रेशर, ठीक है, हाइड्रोलिक ऑयल आया प्रेशर से, प्रेशर लगाया, प्रेशर किस पर लगाया, पिस्टन के ऊपर लगाया प्रेशर। पिस्टन क्या हुआ, पिस्टन जाके जब जैसे ही प्रेशर लगाया, ये स्वैश प्लेट के ऊपर दे मारा प्रेशर, यहाँ वर्टिकल प्रेशर मारा। लेकिन क्या है कि ये जो हिंज प्लेटफॉर्म है यहाँ पर जो बना, हिंज जो बना हुआ ये प्लेट स्वैश प्लेट हिंज है, तो जब इस पर प्रेशर लगाता है पिस्टन तो ये क्या करता है, थोड़ा सा खिसक जाता है लेटरल की तरफ, ठीक है, ये थोड़ा सा खिसक जा रहा है किस तरफ में, लेटरल की तरफ में ये खिसक जा रहा है। तो उसी तरह जब इस पर जब लगा प्रेशर तो ये थोड़ा सा लेटरल खिसक गया, इस पर भी लगा प्रेशर तो ये भी थोड़ा लेटरल खिसक गया, तो सब पर थोड़ा थोड़ा प्रेशर लग रहा है, सब थोड़ा थोड़ा लेटरल, लेटरली खिसक जा रहा है। तो लेटरल जब सब थोड़ा थोड़ा लेटरली खिसकेगा तो क्या होगा, ये ये राउंड एंड राउंड रोटेशन नहीं आ जाएगा इसके अंदर, ठीक है, इसके अंदर रोटेशन आ जाएगा, फिर फिर ये घूमने लगेगा, ठीक है। कब तक घूमेगा, जब तक कि यहाँ पर हाइड्रोलिक का प्रेशर पड़ते रहेगा। जब तक हाइड्रोलिक का प्रेशर यह, यह ना लगाते रहेगा तब तक क्या होगा कि जो छोटा छोटा जो सिलेंडर है उसका अंदर जो पिस्टन है, पिस्टन सब जाके ये स्वैश प्लेट पर प्रेशर लगाते रहेगा, ठीक है। तो जब तक स्वैश प्लेट पर प्रेशर लगाते रहेगा तो ये तो हिंज है, तो हिंज के ऊपर अगर आप वर्टिकल प्रेशर लगाइएगा तो क्या हो जाएगा, वो थोड़ा सा खिसक के स्लाइड हो जाएगा, स्लाइड होकर कहाँ जाएगा, नीचे की तरफ आ जाएगा। लेटरल फोर्स, जैसा कि हमने थोड़ा देर पहले देखा था कि अगर कोई भी इंक्लाइंड सरफेस पर अगर वर्टिकल फोर्स लगाते हैं तो वो स्लाइड हो जाता है, ठीक है। किस तरफ स्लाइड होता है, लेटरल की तरफ स्लाइड हो जाता है, लेटरल डाउनवर्ड की तरफ स्लाइड हो जाता है। तो ये भी लेटरली डाउनवर्ड की तरफ स्लाइड हो होके क्या कर रहा है, सर्कुलर मोशन बना दिया, अब क्लियर करते हैं, अब फिर से थोड़ा सा इसको हिंट देके बताते हैं। तो हम क्या बोल रहे थे कि यहाँ से क्या होता है कि हाइड्रोलिक का प्रेशर आया, ठीक है, हाइड्रोलिक का प्रेशर यहाँ पर फुल प्रेशर से आया। प्रेशर आके क्या किया कि ये जो छोटा छोटा सिलेंडर के अंदर जो मौजूद पिस्टन था, पिस्टन पर फोर्स लगाया, दिख रहा है यहाँ ब्लू ब्लू से दिखाया भी जा रहा है, ये फोर्स फोर्स दिखा रहा है, ब्लू ब्लू से फोर्स दिख भी रहा है, ठीक है। ये फोर्स लगा रहा है ब्लू कलर का जो है, यहाँ पे हाइड्रोलिक जब आया, हाइड्रोलिक ब्लू से दिखाते हैं, ठीक है, हाइड्रोलिक को ब्लू से दिखा रहा है, ठीक है, ये हाइड्रोलिक ऑयल आया यहाँ पर, ठीक है, ये प्रेशर लगाया, प्रेशर लगाया किस पर, पिस्टन पर लगाया। पिस्टन कहाँ प्रेशर लगाया, पिस्टन प्रेशर लगा दिया इस स्वैश प्लेट के ऊपर लगा दिया प्रेशर। स्वैश प्लेट तो हिंज्ड है, ठीक है, ये इंक्लाइन पर है, तो इंक्लाइन पर है तो क्या हुआ कि ये सा, सारा ही जो पिस्टन्स रहेगा ये थोड़ा थोड़ा खिसकना शुरू हो जाएगा इस साइड, तो सब खिसकेगा, ठीक है, थोड़ा थोड़ा खिसक के ये क्या हुआ कि रोटेशन का फॉर्म में आ जाएगा। जब रोटेट होना शुरू हो जाएगा, तो रोटेट होना शुरू हो गया तब क्या हुआ, ये सारा ही जो, जो, जो ब्लॉक है ये वाला कनेक्टेड किससे है, ये, ये शाफ्ट से है, ठीक है, ये शाफ्ट से कनेक्टेड है, ये शाफ्ट भी घूमना शुरू हो जाता है, राउंड राउंड घूमना शुरू हो जाता है। कब तक घूमेगा, जब तक ये हिंज रहेगा, ठीक है। अगर प्रेशर लगा भी रहे हैं तो अब, अब स्पीड को कंट्रोल करना है, स्पीड को कंट्रोल करना है तो क्या होगा कि थोड़ा सा इसको अगर हम सीधा करते जाएँगे, जैसे कि ये वाला है इसका 90 डिग्री, ये वाला एक्सिस हो गया इसका 90 डिग्री, ये वाला थोड़ा सा टिल्ट है, तो इसको हम जितना हम सीधा करते जाएँगे उतना स्पीड इसका घटते जाएगा, ठीक है। इसका, इसको हम सीधा करते जाएँगे, इसे अगर हम ले आएँगे यहाँ तक एंगल में ले आएँगे, ठीक है, ये वाला जो इतना, इतना जो टिल्टेड है ये, ये मान लीजिए थीटा से टिल्टेड है, ठीक है, थीटा से टिल्टेड वाला एंगल को कम कर देंगे, ठीक है, थीटा माइनस टेन कर देंगे, ठीक है, तो क्या हो जाएगा, ये स्पीड इसका कम हो जाएगा। और, और इसको थोड़ा सा टिल्ट कर देंगे सीधा वर्टिकल कर तो और कम होगा। पूरा ही अगर सीधा कर देंगे वर्टिकल, उस केस में क्या हो जाएगा, सारा ही ब्लॉक प्रेशर मारेगा और खड़ा रहेगा, कोई मूवमेंट नहीं होगा। जितना भी वहाँ पर ब्लॉक बोल रहा हूँ पिस्टन है, सब प्रेशर मारेगा, इसका वर्टिकल वॉल तरफ हो, मतलब हो जाएगा, प्रेशर मारेगा, कोई मूवमेंट नहीं आएगा, सारा ही प्रेशर मार के रखेगा स्वैश प्लेट अगर सीधा रहेगा तो। समझ में आ गया मूवमेंट किसका वजह से है, स्वैश प्लेट का वजह से है, क्योंकि वो इंक्लाइंड सरफेस है। इंक्लाइंड सरफेस पर फोर्स लगाता है तो सब क्या होता है, लेटरल डायरेक्शन की तरफ थोड़ा थोड़ा खिसक जाते हैं, तो थोड़ा थोड़ा खिसक जा रहा है तो क्या हो रहा है, यहाँ पर मूवमेंट आ जा रहा है। किस तरह का मूवमेंट आ जा रहा है, रोटेशनल वाला मूवमेंट आ जा रहा है। तो रोटेशनल वाला मूवमेंट आ रहा है तो उससे क्या हो रहा है, उससे शाफ्ट ये हमारा मूव करने लगा। शाफ्ट जब मूव, मूव करने लग रहा है तो इसे हम मूवमेंट का काम में ले लेते हैं, ठीक है। तो ये चीज सबको समझ में आ गई होगी अच्छी तरीके से, ठीक है, अच्छी तरीके से समझ में आ गई होगी। अब थोड़ा सा रुकिए, आपको हम दिखाते हैं कि इस, इसको हम हिंदी में अच्छी तरीके से लिखती हैं, ठीक है। ये देखिए, बड़ा करते हैं। ये देखिए हिंदी में अच्छी तरीके से लिखी गई है, यहाँ पर आप ही लोग के लिए लिख, लिख दी गई है। लेकिन थोड़ा सा ब्राइटनेस बढ़ा लेते हैं। हम्म, क्या लिखी गई है कि इंजन से पंप को पावर मिलता है, ठीक है, तो पंप अपना वर्किंग शुरू कर देता है, that is sucking and discharging, ठीक है, sucking the hydraulic from hydraulic tank and discharging it to the control valve, ठीक है, कंट्रोल वाल्व के पास डिस्चार्ज करता है, ठीक है। Next, when pressurized hydraulic reaches to control valve, it sends the hydraulic to the required places, ठीक है, अलग-अलग जगह में भेज देता है। जब, अ, कंट्रोल वाल्व को, अ, कंट्रोल वाल्व के पास जाता है तो हाइड्रोलिक अलग-अलग जगह में पहुँच जाता है कंट्रोल वाल्व के द्वारा, ठीक है। ये तो हो गया हमारा, अ, वाल्व, ये तो हमारा हो गया कंट्रोल वाल्व का काम। ये कहाँ कहाँ भेजता है, sends the hydraulic to the required places, that is to the boom, dipper stick, bucket, to the travel track motor, swing operation etcetera, ठीक है। अब ट्रैवल ट्रैक मोटर का काम क्या क्या है, ठीक है, जब प्रेशराइज्ड हाइड्रोलिक, ठीक है, प्रेशराइज्ड हाइड्रोलिक जो कि प्रेशराइज्ड है किसके द्वारा, pump, reciprocating pump hydraulic oil को प्रेशराइज्ड करते हैं, नियर अबाउट 320 बार होता है, ठीक है। तो ट्रैवल ट्रैक मोटर के सिलेंडर ब्लॉक में जाता है, सिलेंडर का ब्लॉक हमने देखा था, सिलेंडर का ब्लॉक के प-, में, में जाता है तो सिलेंडर, अ, सिलेंडर में मौजूद पिस्टन को प्रेशर से पुश करने लगता है, ठीक है, सिलेंडर में मौजूद पिस्टन को प्रेशर से पुश करने लगता है। क्योंकि सिलेंडर के अंदर मौजूद पिस्टन स्प्लैश प्लेट से टच्ड होते हैं, स्प्लैश प्लेट जो कि हिंज था उससे टच्ड होते हैं, जो कि इंक्लाइन होता है, ठीक है, जो कि इंक्लाइन होता है, स्प्लैश प्लेट, अ, स्प्लैश प्लेट जो हमारा है वो इंक्लाइन था। तो हम जानते हैं कि कोई ऑब्जेक्ट इंक्लाइन प्लेन पर प्रेशर लगाता है तो वह लेटरल डायरेक्शन में मूव करने लगता है, ठीक है, लेटरल डायरेक्शन मतलब कि साइड वाला डायरेक्शन में मूव कर जाता है। अगर इसी इंक्लाइन प्लेन पर बहुत सारा पिस्टन लगा हो तो वह लेटरल डायरेक्शन में मूव कर करके सर्कुलर मोशन प्रोड्यूस कर सकते हैं, ठीक है। सभी अगर मूव करने लगे लेटरल लेटरल थोड़ा थोड़ा तो वो एक सर्कुलर मोशन बन जाता है, ठीक है। तो इसके वजह से पिस्टन मूव करता है, ठीक है, इसके वजह से पिस्टन मूव करता है और पिस्टन कनेक्टेड होते हैं सिलेंड्रिकल ब्लॉक से, तो सिलेंड्रिकल ब्लॉक भी मूव करता है। And cylindrical block is connected to the shaft, so shaft also move. जब शाफ्ट मूव करना शुरू हो जाता है तो हमारा क्रॉलर ट्रैक मूव करना शुरू हो जाता है और मार्चिंग हमारा शुरू हो जाता है, ठीक है। तो ये आपको अच्छी तरीके से समझ में आ गई होगी, प्लस इसको अच्छी तरीके से हिंदी इंग्लिश में करके लिख दिया गया है आपके सुविधा के लिए, ठीक है। आप इसको अच्छी तरीके से देख के समझ लें और मैसेज के माध्यम से बताएँ कि ये चीज़ आपको समझ में आई कि नहीं आई, ठीक है। ये जो आपको मूवमेंट था ये आपको समझ में आया कि नहीं आया, ठीक है। ये, ये वाला जो आपको बताया गया अभी कंसेप्ट, हाइड्रोलिक, अ, किस तरह से मूव करते हैं, किस तरह अपना ऑपरेशन करते हैं, ये आपको समझ में आया। यस सर, ठीक है, समझ में आ गया, ठीक है। बहुत अच्छी तरीके से बताई गई थी आपको, प्लस आपको लिख भी दिया गया, हाँ आ गया समझ सर, सही है। आप एक बार इसे जाके पढ़ें, अच्छी तरीके से समझ में आ जाएगी, ठीक है। ये चीज़, चीज़ें लोग हमें, हमें बताते नहीं, इसलिए हमें, हमें ये सब चीज़ समझ में नहीं आती, ठीक है। कोई अगर बताने का प्रयास करे तो समझ में आ जाता है।
और हमें ओवरमैन माइनिंग सरदार का तैयारी करवाना मतलब करवाते हैं लोग तो सीधा सीधी बोल देते हैं ये आपका लेवल का नहीं है, छोड़ दीजिए, आप लोग सिंपली पार्ट्स का नाम देख लीजिए। तो इन सब चीज़ों को अगर थोड़ा सा जान जान जाते हैं तो अंदर से थोड़ा कॉन्फिडेंस आ जाता है कि हाँ हम इसके बारे में जानते हैं। और कभी भी अब फ्यूचर में आपको अगर इसके बारे में कुछ काम करवाना होगा, पिस्टन टू एंड फ्रो करता है, हाँ करता है, ठीक है, वो अप डाउन अप डाउन करता है, ठीक है। तो आपको समझ में अच्छी तरीके से चीज़ें आ जाएगी, हाँ कि इसका ये ये वर्किंग वर्किंग प्रिंसिपल है, कुछ भी उसमें खराबी होगी तो आप उसको डील कर पाएंगे अच्छे तरीके से, कम से कम सोच तो पाएंगे कि उसमें क्या क्या होता है, ठीक है। उसमें फोर स्ट्रोक डीजल इंजन होता है, उसमें रेसिप्रोकेटिंग नेचर का हमारा पंप होता है, ठीक है, कंट्रोल वाल्व के पास जाता है, कंट्रोल वाल्व जहाँ जहाँ हाइड्रोलिक को भेजना होता है वहाँ वहाँ भेजता है ताकि फंक्शनिंग कर सके। That is उसका बकेट हो गया, डीपर स्टिक हो गया, बूम हो गया, स्विंग मोटर हो गया, ट्रैवल ट्रैक मोटर हो गया, ठीक है। तो इन, तो ये सब उसका काम हुआ, इतना हम जान गए तो अच्छा, इतना तो हमें जानना ही चाहिए। मशीनरी से हम दिन भर घिरे हुए रहेंगे, सेवेंटी एटी परसेंट ओपन कास्ट में हमारा मशीनरी ही है, और उसके बारे में नहीं जानेंगे तो कैसे होगा, ठीक है। तो ये आपका जो नाम है, सबका सबका नाम यहाँ पे लिखा हुआ है, यहाँ, यहाँ, यहाँ देखिए, ठीक है। ये आपका जो नाम है, नाम यहाँ पे इसमें कुछ नहीं लिखा हुआ, ठीक है, नीचे में है देखिए, ये आपका प्लंजर हो गया। प्लंजर और पिस्टन से कंफ्यूजन मत, मत कीजिएगा, प्लंजर और पिस्टन समझिए सिमिलर है, ठीक है। पिस्टन है या प्लंजर है, सेम है। प्लंजर का केस में क्या था, डायमीटर इसका थोड़ा सा बड़ा रहता है, लेंथ, लेंथ शायद छोटा रहता है या फिर कुछ है इसका। पिस्टन में क्या होता है, लेंथ, लेंथ लंबा रहेगा, उसका डायमीटर छोटा रहता है, ठीक है। तो यही सब का अंतर है, लेकिन प्लंजर और पिस्टन मान के चलिए सेम है, ठीक है। स्वेस प्लेट यहाँ पर देख लीजिए, जो इंक्लाइंड है वो स्वेस, स्वेस प्लेट है। वाल्व प्लेट क्या दे दिया है, छोड़िए वाल्व, वाल्व प्लेट के बारे में नहीं हम जानते। ये हमारा शाफ्ट हो गया, ठीक है, जो हमारा मूव करता है। ये अंदर में हमारा छोटा छोटा पिस्टन है, ठीक है, छोटा छोटा सिलेंडर है और पिस्टन भी है, ठीक है। और, और क्या, ये, ये हमारा यहाँ से हाइड्रोलिक ऑयल जा रहा है, यहाँ पे देखिए हाइड्रोलिक ऑयल जा रहा है, ठीक है, ये हमारा प्रेशर लगाएगा, ठीक है। ये, ये क्या लिखा हुआ ऊपर में पढ़िए, मेन मेन पॉइंट है, ये देखिए, adjusting the angle of this swash plate, swash plate का यहाँ पर देखिए वर्टिकल कर दिया नियर अबाउट, तो ये क्या होगा, मूव नहीं करेगा, ठीक है, प्रेशर लगाएगा लेकिन मूव नहीं करेगा क्योंकि रोटेशनल स्पीड नहीं आएगा इसका। Adjusting the angle of swash plate changes the rotational speed and torque, ठीक है। तो हम स्पीड का कम बेसी किस तरह कर सकते हैं, ये प्लेट को ज़्यादा एंगल पे हिंज करके रखेंगे तो क्या होगा कि इस रोटेशनल स्पीड अच्छी रहेगी, अगर धीरे धीरे सीधा करते जाएंगे तो स्पीड हमारी कम होती जाएगी, ठीक है। तो यहाँ से भी हम इसका स्पीड को कंट्रोल कर सकते हैं, ठीक है। तो इसके बारे में आपको सब कुछ ही समझ में आ गया, ठीक है। पूरा ही फंक्शन आपने shovel के बारे में सीख लिया, ठीक है। अच्छी तरीके से चीज़ों को आपको बता दी गई, कुछ छूटा नहीं, देख लेते हैं, हाँ सब कुछ हो गया, पार्ट्स का नाम भी हो गया है, आप वर्किंग के बारे में भी जान गए इसका अच्छी तरीके से। नेक्स्ट स्विंग मोटर के बारे में भी जान गए किस तरह से काम, काम कर रहा है, ये देखिए, इस सब, इन सब के बारे में आएंगे, वीडियोस वगैरह दिखाई जाएगी आपको, ठीक है। ये हमारा बैकहो shovel है, फेस में काम कर रहा है, ठीक।
Backhoe shovel can also be called as, ठीक है, backhoe, backhoe shovel can also be called as, तो पुल शोवेल या फिर ड्रैग शोवेल, दोनों का मतलब सेम होता है। अभी जस्ट बताया गया आपको, खींचना, ड्रैग का मतलब भी खींचना, पुल का मतलब भी खींचना, तो दोनों ही बोलते हैं same, both A and B are correct. तो backhoe shovel can be called as pull shovel और ड्रैग शोवेल, ठीक है। ये आपका कंसेप्ट क्लियरेंस के लिए क्वेश्चन है। नेक्स्ट, इसमें क्या बोला जा रहा है, in which direction the bucket of backhoe is faced, कौन सी डायरेक्शन में जो बकेट ऑफ बैकहो होता है वो फेस्ड होता है। तो टुवर्ड्स द इक्विपमेंट आपने जस्ट अभी देखा, ठीक है, इसका जो बकेट इस, इस तरह होता है इसका बकेट, ठीक है, ये किस तरफ होता है, इक्विपमेंट की तरफ होता है, ठीक है, कुदाल जैसा रहता है। कुदाल कैसा रहता है, कुदाल हम लोग की तरफ फेस किए हुए रहता है, ठीक है, तो वो इक्विपमेंट की तरफ फेस किए हुए रहता है। Next, the bucket of backhoe is directly attach to, किसके साथ अटैच रहता है, डीपर स्टिक के साथ अटैच, अटैच रहता है। डीपर मतलब क्या होता है, डीपर मतलब हो जाता है बकेट, ठीक है, डीपर का मतलब होता है बकेट, बकेट किससे अटैच रहता है, डीपर स्टिक से अटैच रहता है, ठीक है, उसे डीपर स्टिक बोलते हैं। नेक्स्ट देखते हैं question number four, question number four क्या है, which statement is correct about backhoe, backhoe के बारे में कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है, ठीक है। तो diesel operated and crawler mounted machine, ठीक है, डीजल से ऑपरेट होता है, पढ़े हम लोग, फोर स्ट्रोक इंजन रहता है, और crawler, uh, crawler mounted, mounted machine है, टायर माउंटेड मशीन तो है नहीं, ठीक है। बी में क्या है, con-, uh, convenient for cutting garland drain and sump, ठीक है, तो कट बोल रहा है कि ये बहुत ज्यादा कन्वीनियंट है किसके लिए, गार्लैंड ड्रेन एंड सम्प्स के लिए, मतलब कि <clears throat> अपना हाइट पर रख के ये नीचे का सामान काट लेता है, ठीक है, तो इसीलिए इससे हम नाली कटवा सकते हैं या फिर सम्प कटवा सकते हैं, ठीक है। तो नाली वगैरह साफ भी करते हैं तो किससे करते हैं, बेलचा से साफ करते नहीं हम, तो किससे, किससे हम करते हैं, कुदाल से करते हैं, ठीक है। तो उसका मुंह ही वैसा है कि वो आराम से, आ, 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 आराम से गड्ढा वो खन सकता है, ठीक है। नर-, अ, जो नाला वगैरह जो हम लोग बनाते हैं वो किससे हम बनाते हैं, बैकहो से बनाते हैं, मतलब बैकहो बोल रहा हूँ, कुदाल से बनाते हैं। तो वही यहाँ पर बोला कि ड्रेन कटिंग वगैरह या फिर होता है या फिर सम्प होता है तो वो किससे हम लोग कर लेते हैं, बैकहो से कर लेते हैं, ठीक है। तो आप ह-, हमेशा याद रखिएगा कुदाल और बेलचा का कंसेप्ट याद रखिएगा, कुदाल से हम लोग नाला वगैरह बनाते हैं या फिर सम्प वगैरह करना होता है तो, अ, हम लोग बैकहो का यूज करके कर लेते हैं, ठीक है। Sits on top of the bench, ठीक है, जो हमारा बैकहो शोवेल होता है वो हमारा फ्लोर पर भी बैठ सकता है और टॉप ऑफ द बेंच पर भी बैठ सकता है। तो यहाँ पर आपका सिर्फ लिखा हुआ sits on top of the bench, लेकिन टॉप ऑफ द बेंच में कौन नहीं बैठ सकता है, डीपर शोवेल कभी नहीं बैठ सकता, ठीक है। आपने, आपने देख ही लिया, अभी हमने दिखाया भी था आपको कि वो अगर पिलर के ऊपर बैठ जाएगा तो काम कैसे करेगा, उसका तो बकेट होता है उल्टा साइड में, अपोजिट ऑफ द इक्विपमेंट, तो वो कट, अ, कट ही नहीं कर पाएगा, ठीक है, क्योंकि उसका टीथ होता है उल्टा साइड में, तो कट कहाँ से करेगा, ठीक है। तो तीनों ही इसमें जो स्टेटमेंट है वो सही है।
तो सब क्वेश्चन करवाने से पहले एक बार थोड़ा सा दिखा देना चाहिए फिगर सबको, ठीक है। ये फिगर देखिए, ये आपका है, ये आपका फिगर हो गया है किसका, ये आपका फिगर हो गया है डीपर शोवेल, ठीक है, हाइड्रोलिक डीपर शोवेल का ये आपका फिगर है, हाइड्रोलिक डीपर शोवेल, ठीक है। इसका बकेट देखिए, बकेट का स्ट्रक्चर कैसा है आपका, ऊपर की तरफ ऐसा है, अपोजिट टू the equipment ऐसा है, ठीक है। इसका बकेट का स्ट्रक्चर कैसा है, ऐसा है। उसका स्ट्रक्चर कैसा रहता है, ऐसा रहता है, ठीक है, नीचे की तरफ रहता है। इसका स्ट्रक्चर ऐसा है, ठीक है, इसका ऐसा रहता है स्ट्रक्चर। इस तरफ से ये क्राउडिंग लगाता है, ये पुलिंग करता है, खींचता है, ठीक है। और थोड़ा सा डायग्राम देखते हैं इसका, ये वाला, ये वाला, ये वाला देखिए, ये क्या कर रहा है, डीपर स्टिक से, ये, ये हमारा डीपर शोवेल है, ये हमारा हाइड्रोलिक डीपर शोवेल है, ये देखिए ये हमारा हाइड्रोलिक डीपर शोवेल है, ठीक है। ये किस तरह है इसका फोर्स, ये इस तरह से फोर्स लगाएगा, क्राउडिंग फोर्स लगा, पुशिंग फोर्स लगाएगा, ठीक है। ये पुलिंग फोर्स लगा सकता है क्या, पुलिंग फोर्स लगा के क्या करेगा, कट कर सकता है, क्योंकि इसका टीथ तो इस, इस तरफ है, टीथ इस तरफ है, तो अपना टीथ से आगे की तरफ क्राउडिंग फोर्स, पुशिंग फोर्स लगाता है और बकेट को भर लेता है, ठीक है। फिर साइड, साइड लोडिंग या बैक लोडिंग, इस साइड में लोडिंग करेगा तो साइड लोडिंग होगा, इस साइड या इस साइड डंपर खड़ा है तो अब बैक में खड़ा है तो बैक लोडिंग हो जाएगा। ये फ्रंट लोडिंग कर सकता है, फ्रंट लोडिंग नहीं कर सकता क्योंकि इसका सामने जिसका हाई वाल रहता है, फेस रहेगा, ठीक है, फेस रहेगा जिसको वो कट कर रहा है, तो डंपर कहाँ खड़ा कहाँ पर रहेगा। तो इसमें क्या क्या पॉसिबल है, इसमें पॉसिबल आपका है साइड लोडिंग और बैक लोडिंग पॉसिबल है, ठीक है। एक कोई स्टूडेंट पूछे था रिट्रैक्टिंग मतलब क्या होता है, ठीक है, रिट्रैक्टिंग मतलब भी होता है खींचना, ठीक है, रिट्रैक्टिंग मतलब भी होता है खींचना, ठीक है, वो हम समझाते हैं इसी, इसी का माध्यम से, इसी में रिट्रैक्टिंग होता है, ठीक है। आपको कंफ्यूजन हो गया होगा कि सर पुल का मतलब हो गया खींचना, ठीक है, ड्रैग का मतलब हो गया खींचना, ठीक है, ड्रैग का मतलब हो गया खींचना, पुल का मतलब हो गया खींचना, आप बोल रहे रिट्रैक्टिंग का मतलब भी हो गया खींचना, ठीक है दोस्तों, इसमें अंतर क्या हुआ। और आप बोल रहे हैं कि पुल और ड्रैग करता है कौन, पुल और ड्रैग हमारा करता है बैकहो शोवेल, और रिट्रैक्ट कौन सा करता है, ये डीपर शोवेल करता है, ठीक है। पुल और ड्रैग कौन करता है, बैकहो शोवेल करता है, उसे हम पुल शोवेल और ड्रैग शोवेल भी बोलते हैं। और रिट्रैक्ट कौन करता है, डीपर शोवेल करता है। तो रिट्रैक्ट मतलब भी हो गया खींचना। ये क्या करता है, खींचता है। जब ये क्या करता है, ये क्राउडिंग फोर्स लगा के मटेरियल के अंदर में बकेट को घुसा दिया, तो घुसाने के बाद ये पीछे तो खींचेगा, तो पीछे ये खींचा, लेकिन क्या किया, कटिंग की, कटिंग नहीं किया, ठीक है। रिट्रैक्टिंग वो खींचा, सिर्फ सिंपली खींचा, रिट्रैक्ट किया। लेकिन ये जब पुल या ड्रैग कर रहा है तो ये अपना क्या करता है, बकेट को मारता है और कटिंग करते हुए खींचता है, ठीक है। तो ये खींचता है विथ कट, विथ कट, और ये विदाउट कट, ठीक है। ये वाला क्या होता है, रिट्रैक्टिंग मतलब क्या होता है, खींचना लेकिन विदाउट कटिंग। और पुलिंग या फिर ड्रैगिंग जब वो, जब वो करता है बैकहो शोवेल तो वो कटिंग के साथ करता है, ठीक है। तो डिफरेंस आपको समझ में आ गया होगा।
ठीक है, सारी चीज़ें आपको अच्छी तरीके से क्लियर होती जा रही है। और हमने इसमें फोर्स भी देख लिया, इसमें फोर्स कौन सा होता है, क्राउडिंग नेचर का फोर्स रहेगा, पुशिंग फोर्स रहेगा, ठीक है। फिर ये रिट्रैक्ट करता है, ठीक है, उसके बाद क्या करेगा, स्विंग करेगा, स्विंग मतलब ये घूमेगा इस साइड में, नब्बे डिग्री घूम गया इस साइड में, स्विंग कर गया। उसके बाद क्या किया, स्विंग करने के बाद ये क्या किया, फिर ये डिस्चार्ज कर दिया अपना लोड को, यहाँ पर डिस्चार्ज, यहाँ पर डंपर खड़ा रहेगा तो अपना बकेट को खोल के डिस्चार्ज कर देगा। जैसा कि डिस्चार्जिंग फोटो आप यहाँ पर देख सकते हैं, आपको वीडियो भी दिखाई जाएगी इसकी। हम्म, ये देखिए इसका डिस्चार्जिंग फोटो आप देखिए, नीचे से खुल गया बकेट, क्या हुआ, नीचे से खुल गया, ऊपर से ये उजला नहीं, ये क्या किया, नीचे से ही खोल दिया। यहाँ पर इसका हाइड्रोलिक बूम था, ठीक है, यहाँ पर इसका हाइड्रोलिक ये वाला हाइड्रोलिक था, ठीक है, तो हाइड्रोलिक का मदद से ये क्या किया, इसको खींच लिया पीछे की तरफ, तो ये वाला पार्ट अलग हो गया, ये वाला पार्ट अलग हो गया। तो इस तरह का जो बकेट डिस्चार्ज करता है इसको हम लोग बोलते हैं बॉटम डिस्चार्जिंग बकेट, ठीक है, बॉटम डिस्चार्ज करा, बॉटम से डिस्चार्ज कर दिया, ठीक है, बॉटम डिस्चार्जिंग बकेट। कुछ बकेट होते हैं साइड डिस्चार्जिंग, जैसे कि एसडीएल में होता है साइड डिस्चार्ज लोडर, उसमें क्या होता है, उसका जो बकेट होता है उसका अंदर में कन्वेयर लगा हुआ होता है, ठीक है, उसका बकेट में क्या होता है, कन्वेयर लगा हुआ होता है, यहाँ पर कन्वेयर लगा हुआ होता है। तो ये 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 क्या होता है, कन्वेयर मूव करता है, कन्वेयर मूव करता है, इधर से फाटक जैसा खुलता है दरवाजा और ऐसा ऐसा करके खुल जाएगा, खड़ा हो जाएगा, इधर से डिस्चार्ज कर देगा। तो वो साइड डिस्चार्ज लोडर अंडरग्राउंड में यूज होता है। यहाँ पर क्या है, बॉटम डिस्चार्ज टाइप से है, ये नीचे से ही खुल गया, बॉटम डिस्चार्ज कर दिया, ठीक है। तो डीपर शोवेल जितना भी है हमारा सब बॉटम डिस्चार्जिंग ही होता है, ठीक है। जो बैकहो शोवेल रहता है वो तो उसका मुंह ही नीचे की तरफ रहता है, ठीक है, उसका मुंह ही ऐसा रहता है, तो ये आराम से उठाता है और डायरेक्ट ही डंप कर देता है, इसमें कुछ खुलने का सिस्टम नहीं, इसको इस, ये तो नीचे की तरफ डिस्चार्ज करता है, ठीक है। तो ये वाला ये जो हमारा जो बकेट होता है वो बॉटम डिस्चार्जिंग नेचर का होता है, इसका मुंह भी देख लिए, ठीक है, अपोजिट टू the equipment होता है, ठीक है। एक चीज और खास चीज याद याद रखिएगा कि ये जो हाइट आपको दिख रहा है, डंपर का height with respect to shovel का हाइट से कम है, ठीक है। यहाँ ऑपरेटर बैठा हुआ है, ऑपरेटर देखिए आराम से देख पा रहा है कि इसमें कितना इक्विपमेंट, मतलब कि इसमें कितना मटेरियल भरा गया, ठीक है। अगर मानिए सपोज कीजिए कि जो हमारा शोवेल का जो हाइट है वो डंपर से कम होता है, यहीं तक होता है, तो जब ये है ना डंप करता, इसको डंप करता तो इसको क्या अच्छा अच्छा तरीके से दिखता है कि जो डंपर कितना भर रहा है, उसका जो बॉडी का फिल फिल जो फैक्टर है कितना है, कितना उसको बकेट अच्छी तरीके से फिल हुआ कि नहीं हुआ, तो इफिशियंसी खराब हो जाएगा, ठीक है। डंपर फैक्टर जो होता है वो खराब हो जाएगा। डीएफ होता है डंपर फैक्टर, कि ऑन एन एवरेज निकाला जाता है कि डंपर का फैक्टर कितना, मतलब ये कितना कैरी कर रहा है। मान लीजिए कि 18 मीटर क्यूब का ये ये है ना डंपर है, लेकिन ये कैरी कर पाता है 14 मीटर क्यूब का ऑन एन एवरेज किया कैरी किया किया जाता है, क्योंकि फुल तो फुल तो भरना पॉसिबल नहीं है, ठीक है। 18 मीटर क्यूब में 18 मीटर क्यूब वॉल्यूम भरना तो पॉसिबल नहीं है, ठीक है, क्योंकि वॉइड रहेगा बीच बीच में, बड़ा बड़ा पत्थर रहेगा तो फुल अच्छी तरीके से कॉम्पैक्टेड फॉर्म में तो भरी जाएगी नहीं, तो चौदह मीटर क्यूब यूज हो रहा है, ठीक है। तो चौदह मीटर क्यूब इसका डंपर फैक्टर होता है, अठारह मीटर क्यूब का इसका कैपेसिटी है, लेकिन चौदह मीटर क्यूब फिल किया जा रहा है, तो उसे हम लोग बोलते हैं डंपर फैक्टर, कि एक बार में ऑन एन एवरेज कितना मटेरियल लोड होके जा रहा है, तो उसे क्या बोलते हैं, डीएफ, डंपर फैक्टर। इसका अलग से रजिस्टर बनाया जाता है, ठीक है। इसका हिसाब से फिर मटेरियल का काउंटिंग भी हो जाता है कि कितना मटेरियल बाहर निकाला जा रहा है, ठीक है। तो क्या बता रहे थे कि हाइट, हाइट हमारा बहुत ज्यादा ध्यान देना चाहिए जब हम फील्ड में काम हम करते हैं, तो इसका हाइट हमेशा ज्यादा होना चाहिए, शोवेल का हाइट ऑलवेज ज्यादा होना चाहिए डंपर से, ऑलवेज, ठीक है, ऑलवेज ज्यादा होना चाहिए, तभी एफिशिएंटली भर पाएगा, ठीक है। तो ये हमने समझ लिया। तो डीपर शोवेल के बारे में, किसके बारे में, हाइड्रोलिक डीपर शोवेल के बारे में हमने अच्छी तरीके से जान ली चीजों को, ठीक है। हाइड्रोलिक डीपर शोवेल के बारे में सब कुछ जान लिए, क्वेश्चन भी करना है बैकहो का, थोड़ा सा इसके बारे में भी देख लेते हैं, ठीक है। इसका क्या है, रोप, रोप शोवेल, इसमें देखिए कहीं भी हाइड्रोलिक नहीं है, ठीक है, लेकिन इसका जो माउथ है, जो उसका मुंह है कैसा है, उसी का जैसा है, डीपर शोवेल के जैसा है, इसलिए इसको हम लोग क्या बोलते हैं, डीपर शोवेल भी बोलते हैं, ठीक है, लेकिन हाइड्रोलिक टर्म यूज नहीं करते क्योंकि ये रोप शोवेल है, ठीक है। तो सिंपली इसे रोप, रोप शोवेल बोलते हैं। तो रोप से इसमें इस, इसमें काम हो रहा है, ठीक है। और इसका पार्ट्स के बारे में अभी नहीं बताएंगे, ठीक है, आपको सिर्फ दिखाना मकसद था, अभी आप देख लीजिए। उसके बाद हम बैकहो शोवेल का क्वेश्चन करेंगे, फिर हम हाइड्रोलिक डीपर शोवेल में आएंगे, फिर आपको रोप, रोप शोवेल दिखाएंगे, फिर इन, इन सब का वीडियोस भी दिखाएंगे, ठीक है। तो और हम देखते हैं कुछ फोटोज वगैरह ऐसा कुछ, ठीक है, लेबल डायग्राम से सब क्वेश्चन आ गए, सही, चलिए सही। बैकहो, बैकहो का भी फोटो देख ही लिया, स्टार्टिंग में ही था बैकहो का फोटो, ठीक है, बैकहो शोवेल का फोटो आपको स्टार्टिंग में दिखाया गया था, ठीक है। ये हमारा बैकहो शोवेल है, ठीक है, सब कुछ ही सेम है, डीपर शोवेल की तरह ही है, लेकिन क्या है, बकेट का अंतर है, बकेट इसका नीचे की तरफ है, मतलब कि इक्विपमेंट की तरफ, ठीक है। तब हम क्वेश्चन कर लेते हैं बैकहो शोवेल से रिलेटेड जो भी क्वेश्चन है हम उसे देख लेते हैं। ये सारा क्वेश्चन देख चुके थे, चार नंबर तक का क्वेश्चन देख लिए थे, ठीक है, पांच नंबर क्वेश्चन, ठीक है। ऑपरेटिंग पैरामीटर ऑफ शोवेल बोल रहा है, ठीक है, ऑपरेटिंग पैरामीटर ऑफ शोवेल, ठीक है, इसे इस, इसको थोड़ा सा रखते हैं होल्ड में, इसको हम समझेंगे। सिक्स नंबर देख लेते हैं। Which of the following is not involve in study cycle of shovel, कौन सा अब इसमें स्टडी साइकिल ऑफ शोवेल में इन्वॉल्व नहीं है। स्टडी साइकिल क्या होता है, ठीक है, स्टडी साइकिल क्या होता है, तो टाइम साइकिल भी आप, आप सुने होंगे, ठीक है, टाइम साइकिल कि एक डंपर को एक डोजर को भरने में कितना समय लगा, ठीक है, एक डंपर को एक डोजर को भरने में जितना समय लगता है उसको हम लोग बोलते हैं टाइम साइकिल बोल देते हैं उसका। अब यहाँ से इस डायग्राम से समझिए, इस डायग्राम से अच्छी तरीके से समझिए कि फर्स्ट ये क्या, क्या किया होगा, ये फर्स्ट ये, ये अपना बकेट को इस मटेरियल के अंदर घुसाया होगा, किस लिए, मटेरियल को फिल करने के लिए, ठीक है। तो उस, तो उस, जो वो जो स्टेप है उसको हम क्या बोलते हैं, उस स्टेप को बोलते हैं क्राउडिंग, ठीक है। फोर्स लगा के वो क्राउडिंग किया, बकेट को लेके गया और क्राउडिंग किया। क्राउडिंग किस लिए किया, ताकि वो बकेट को फिल कर सके, ठीक है, क्राउडिंग किया, ठीक है, फिलिंग ऑफ द बकेट भी बोल सकते हैं। सेकेंड स्टेप क्या किया, सेकेंड स्टेप ये अपना बकेट, फर्स्ट स्टेप बकेट को भर लिया, सेकेंड स्टेप क्या किया, ये होस्टिंग करता है, ठीक है, या फिर आप इसे बोल सकते हैं रिट्रैक्टिंग भी करता है, रिट्रैक्ट करता है, रिट्रैक्ट करके क्या किया, ये होस्ट किया, ठीक है, तो होस्ट हो गया इसका, होस्टिंग। होस्टिंग मतलब क्या था, उठाना, ठीक है, होस्टिंग मतलब क्या हो, उठाना, उठाना, ठीक है, उठाना हो गया, राइज किया, ठीक है, राइज के, राइज करेगा तभी तो ये डंपर के हाइट तक जाके पहुंचेगा, ठीक है, राइज किया। फिर थर्ड स्टेप में क्या करता है ये, थर्ड स्टेप में मान लीजिए ये स्विंग कर दिया, ठीक है, स्विंग किया, ठीक है, स्विंग किया, ये 90 डिग्री में या फिर बैक लोडिंग करा तो 180 डिग्री में स्विंग कर दिया, स्विंग किया, तीन स्टेप हो गया। फोर्थ स्टेप क्या किया इसने, ठीक है, अगर रिक्वायर्ड हुआ इसे, अगर रिक्वायर्ड हुआ तो ये प्रोपेलिंग भी कर सकता है, ठीक है, प्रोपेलिंग, मार्चिंग, क्रॉलिंग सब एक ही है, ठीक है, सारे ही वर्ड एक है, प्रोपेलिंग या फिर क्रॉलिंग चल सकता है, या फिर marching, M A R C H I N G, marching, ठीक है। तो ये चौथा स्टेप हो गया। फिर पांचवा स्टेप में क्या करेगा ये, ये रिक्वायर्ड है, ठीक है, ये वाला फोर्थ वाला हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है, दो कंडीशन है इसमें, ठीक है। जैसे कि यहाँ पर ये अभी खड़ा है, ये आराम से क्राउडिंग किया, इसमें इसके अंदर डाल दिया, ठीक है। कभी कभी इसको प्रॉब्लम होता है तो ये क्या करता है, थोड़ा सा मतलब चलता भी है, मार्चिंग भी कर लेता है। पांचवा स्टेप क्या करेगा, पांचवा स्टेप ये डिस्चार्ज कर दिया मटेरियल को, कहाँ पर, डंपर, डिस्चार्जिंग द मटेरियल, डिस्चार्जिंग, ठीक है। तो पाँच स्टेप इन्वॉल्व हो गया। क्राउडिंग करके ये अपना बकेट को भर लिया, या फिलिंग द बकेट भी बोल सकते हैं। होस्टिंग, अपना बकेट को उठाया। थर्ड में स्विंगिंग किया, फोर्थ में प्रोपेलिंग या फिर क्रॉलिंग एज मतलब कि नेसेसरी है तो कर सकता है, ठीक है। डिस्चार्जिंग, फाइनली क्या किया, डंप के ऊपर डिस्चार्ज कर दिया या फिर डंप कर दिया, डंपर के ऊपर क्या किया, डंप कर दिया या फिर डिस्चार्ज कर दिया मटेरियल को। तो पाँच स्टेप में इन्वॉल्व हो गया ये। अब ये पाँच स्टेप करने में जो इसे समय लगता है, ठीक है, ये पाँच स्टेप करने में ये से समय लगता है। अब इसे समझिए कितना समय लगेगा। ये पाँच स्टेप आपने नोट कर लिया, ठीक है। अब इसको हम इरेज करते हैं।
ठीक है, ये पाँच स्टेप करेगा। अब अब एक चीज और समझिए कि बोला जाता है कि तीन बार में या फिर तीन से लेकर पाँच, तीन से लेके पाँच बकेट में अगर हमारा जो SHOVEL होता है वो, वो अगर डंपर को भर देता है तो सही है, ठीक है, तीन से लेकर पाँच बकेट, ठीक है, तो वो सही है, इकोनॉमिकल है, ठीक है। लेकिन इससे ज्यादा अगर लेता है, छह लेता है, सात लेता है, आठ लेता है, ठीक है, इतने, इतने सारे बकेट में अगर वो भर रहा है तो वो इकोनॉमिकल नहीं है, वो टाइम का कंज्यूमिंग है, वो एक परफेक्ट मैच नहीं है डंपर और SHOVEL का। तो SHOVEL कैसा होना चाहिए और डंपर कैसा होना चाहिए, दोनों मैचिंग होना चाहिए, ठीक है, SHOVEL और डंपर दोनों मैचिंग होना चाहिए। ठीक है, एग्जाम्पल आप उस तरह का समझिए कि आप कुआँ पे गए हैं, एक बाल्टा ले लिए, ठीक है, जो कि बीस लीटर का है, ठीक है, और बाल्टी के लिए आप क्या ले लिए, दूध लाने का जो टिपनकारी जो होता है, टिफिन जो होता है, जो सिलेंड्रिकल जैसा होता है, जो हम लेके लेके आते हैं दूध जिसमें, तो वो आप रस्सी से बाँध लिया और कुआँ से भर रहे हैं। तो कितना, कितना, कितना कैपेसिटी का रहता है वो, शायद नौ सौ लीटर या एक लीटर का है, समझिए, ठीक है, एक लीटर का। आपका, आपका जो बकेट है वो कितना का है, बीस लीटर का है। अब बीस बार भरिएगा तब जाके उस जो बकेट को भर, भर आप पाइएगा, ठीक है। तो ये, ये क्या फिजिबल है, नहीं है। अब उस समय क्या कर सकते हैं, ठीक है, आप ये कर सकते हैं कि आप छह लीटर का, सात लीटर का आप बकेट लीजिए, ठीक है। तो मान लीजिए कि छह लीटर का बकेट आप ले लीजिए और आपका जो, जो आपका बाल्टा है, जो आप बकेट जो आपका है उसको आप भर रहे हैं, तीन बार में भर दे रहे हैं, ठीक है। छह लीटर का है तो अठारह लीटर का आपका अगर जो बकेट है तो उसको आप तीन बार में भर दिए, तो इकोनॉमिकल है, एक मतलब तीन बार में भर दिया, भर गया। और इस, इस तरह से क्या हो रहा था कि आपका बीस बार में आप भर रहे थे। तो सेम कंसेप्ट यहाँ भी आप लगाइए कि जो मैचिंग फैक्टर होना चाहिए डंपर का और SHOVEL का एक मैच होना चाहिए, ठीक है, कि जिससे हमारा टाइम का ज्यादा खपत ना हो। तो तीन से पांच इकोनॉमिकल माना जाता है, तो तीन से पांच बार में भर दे, ठीक है। तो मैचिंग फैक्टर हम देख लिए। अब यही वाला चीज होना चाहिए कि अब एक जो SHOVEL है वो हमारा क्या है कि एक डंपर को मान लीजिए तीन बार में भर दिया, ठीक है, तीन बार में भर दिया, तो तीनों बार क्या किया, पाँचों स्टेप में इन्वॉल्व हुआ, ठीक है, तो उसमें उसको समय लग गया समझिए दो मिनट, ठीक है, दो मिनट लगा एक SHOVEL को एक डंपर को फिल करने में, ठीक है, दो मिनट लगा। नेक्स्ट, ये जो डंपर जब आके यहाँ खड़ा हो गया, ठीक है, डंपर यहाँ, यहाँ पर आके खड़ा हो गया, इसलिए लोड लेने के लिए, जब से ये यहाँ पर खड़ा हो गया और SHOVEL यहाँ पर बकेट इन्वॉल्व कर दिया यहाँ पर इसको भरने के लिए, तब से इसका टाइमिंग शुरू हो गया, ठीक है। तो इसका टाइमिंग शुरू हो गया, तो ये डंपर का टाइमिंग शुरू हो गया यहाँ से, जब वो, जब वो कटिंग करना, माल को कटिंग करना शुरू किया पहला ट्रिप डालने के लिए इसका ऊपर, ठीक है। तो, तो एज फॉर एग्जाम्पल मानिए कि SHOVEL इसको दो मिनट में भर दिया, ये दो मिनट में भर के यहाँ से निकल गया, ठीक है। अब दूसरा, अब दूसरा यहाँ पर डंपर आके लग गया यहाँ पर, और ये वाला जो, जो डंपर है, मानिए एक नंबर का डंपर था, ये एक नंबर का डंपर यहाँ से निकल गया, कहाँ चला गया, डंपिंग के लिए चला गया, ठीक है। तो डंपिंग के लिए फिर वो डंप किया और घूम के कितना देर में इस, इस पोजीशन पर आया, दस मिनट में आया, कितना देर में आया? दस मिनट। तो डंपर का टाइम साइकिल कितना हो गया? दस मिनट हो गया। Shovel का टाइम साइकिल कितना हो गया? दो मिनट हो गया। ठीक है तो दो मिनट टाइम साइकिल हमारा Shovel का हो गया, दस मिनट हमारा टाइम साइकिल डंपर का हो गया। तब निकालिए कि अब इसको कितना डंपर आप इसको दे सकते हैं तब कि जो हमारा मशीन जो हो वो आइडल ना हो। ठीक है, हम ये जो डंपर, कितना सारा डंपर हम डिप्लॉय कर सकते हैं यहाँ पर, इस जगह पे कितना सारा डंपर हम डिप्लॉय कर सकते हैं, इस Shovel को देंगे जो कि हमारा Shovel आइडल नहीं रहेगा, अच्छा से एट आवर का शिफ्ट हमारा अच्छा तरीके से चलेगा। ठीक है, तो हम ये करने के लिए क्या हम कर देते हैं, total time taken by dumper that is दस मिनट, और टोटल जो हमारा समय लिया एक डंपर को भरने के लिए Shovel वो था हमारा दो, इनको डिवाइड कर दिया, आ गया हमारा पाँच। मतलब पाँच डंपर इस Shovel को अगर हम दे देंगे तो ये हमारा आइडल नहीं रहेगा। ठीक है, क्या होगा कि कभी ना कभी क्या होगा कि ये, ये हमारा एक डंपर हमारा यहाँ पर रहेगा, तो एक डंपर हमारा लोडिंग कर मतलब कि डंपिंग कर रहा होगा, एक हमारा रास्ते से आ, लौट के आ रहा होगा, एक हमारा रास्ता में जा रहा होगा, एक हमारा यहाँ पर डंपिंग कर रहा होगा। ठीक है, इसी तरह कहीं ना कहीं सब इंगेज ही होगा काम। तो पाँच डंपर अगर हम इसे दे देंगे तो जो हमारा ये मशीन है, जो हमारा Shovel है, ये हमारा आइडल नहीं रहेगा। ठीक है, तो इस तरह से हम कैलकुलेट करते हैं कि कितना डंपर एक Shovel को देना चाहिए। तो ये हमारा मैचिंग, मैचिंग फैक्टर भी देखना पड़ता है। ठीक है कि मैचिंग फैक्टर तीन से पांच में अगर ये भर दे रहा है Shovel तो ये हमारा मैचिंग फैक्टर अच्छा है, इकोनॉमिक टाइम है, ज़्यादा वो समय नहीं लेगा। लेकिन अगर आप क्या किए, इसमें अगर छोटा छोटा इसमें अगर Shovel, Shovel लगा दिए, मान लीजिए दो मीटर क्यूब का मतलब कैपेसिटी का यहाँ पर Shovel लगा दिए और यहाँ पर दे दिए आप कितना बीस, बीस बोल तीस या फिर आप, या फिर आप पैंतीस टन का यहाँ पर डंपर दे दिए, रखिए चालीस ही टन का दे दिए। ठीक है, कैलकुलेशन आसान हो जाएगी। ठीक है, चालीस टन का डंपर आप इसे दे दिए, कितना बार में भरेगा? बीस बार में भरेगा। क्या फिजिबल है? नहीं है, बहुत ज्यादा समय ले लेगा, डंपर का लाइन लग जाएगा, यहाँ पर खड़ा हो जाएगा सब। और फ्रंट लोडिंग कौन सा एच ई एम एम करता है? कौन सा एच ई एम एम क्यों बोले, Shovel पूछते हैं। ठीक है, फ्रंट लोडिंग हमारा बैकहो Shovel करता है। ठीक है, तो आपको मैचिंग फैक्टर समझ में आ गया, Shovel डंपर का मैचिंग फैक्टर, मतलब मैचिंग का आपको समझ में आ गया होगा कि इसका क्या होता है। तो मैचिंग का हिसाब से हम लोग रखते हैं और तीन से पांच बार में इसका भर जाता है, तो इकोनॉमिकल होता है। और आपने टाइम निकालना भी सीख लिया, टाइम साइकिल किस तरह से निकाला जाता है, डंपर का भी प्लस Shovel का भी, प्लस आपने और क्या सीखा, कितना समय मतलब कितना, कितना डंपर एक Shovel को दिया जाता है।
ठीक है, तो सारे ही कंसेप्ट को हमने देख लिया है इस क्वेश्चन नंबर सिक्स के रिगार्डिंग। अब हम आ जाते हैं इस क्वेश्चन पे। ये क्वेश्चन क्या कह रहा है कि which of the following is not involve in study cycle of shovel. ठीक है, टाइम साइकिल को स्टडी करते हैं उसको स्टडी साइकिल भी बोल देते हैं। ठीक है, तो टाइम साइकिल ये, तो which of the following is not involve in study cycle of shovel. Shovel का स्टडी साइकिल जो हम स्टडी करते हैं उसका साइकिल पर टाइम, टाइम साइकिल को जो स्टडी करते हैं तो उसमें कौन सा नहीं, अ, नहीं होता है। ठीक है, कौन सा स्टेप नहीं होता है जो इसमें से है, कौन सा है स्टेप हम देख लेते हैं कौन सा स्टेप वो फॉलो नहीं करता है during studying of its time cycle. ठीक है, तो ऑप्शन ए में क्या बोल रहा है, digging slash loading the bucket. तो डिगिंग या फिर लोडिंग तो वो है ना करता है, ठीक है, वो लोड करता है बकेट को बाय क्राउडिंग नेचर या फिर ड्रैगिंग या पुलिंग नेचर से वो लोड करता है अपने बकेट को। ठीक है, तो ये फर्स्ट तो इन्वॉल्व है। B, swing the bucket to dumping point, dumping point that is discharging point पे। ठीक है, जब वो डंपर के ऊपर स्विंग करके जाए, लोड कर लेगा बकेट को, उसके बाद होस्ट करेगा, होस्ट करने के बाद क्या करेगा, स्विंग करेगा, और स्विंग करके वो जब डंपर का बॉडी पर डिस्चार्ज करेगा। ठीक है, तो swing the bucket to dumping point. ठीक है, नेक्स्ट है हमारा सी में है डंपिंग दी लोड। ठीक है, स्विंग करके डंपिंग पॉइंट पे चला गया to discharge the material on dumper, और उसके बाद क्या हुआ, डंपिंग दी लोड, वो फिर मटेरियल को डिस्चार्ज कर देगा, तो ये भी हमारा इंक्लूडेड है। डी, डी में क्या है, swing back the empty bucket to digging point, swing back the empty bucket to digging point, that is जब वो डिस्चार्ज कर लिया तो फिर से स्विंग बैक कर जाएगा अपना cutting, cutting point, that is digging point पे। ठीक है, तो ये भी इन्वॉल्व है। तो यहाँ पर क्या है, सारे ही इन्वॉल्व है, ऑल आर इन्वॉल्व। ठीक है, ऑल आर इन्वॉल्व, तो आंसर इसका हो जाएगा ई। ठीक है, तो ये हमने अच्छी तरीके से प्रीवियसली डिस्कस भी कर लिए हैं। ठीक है, टोटल मैचिंग, मैचिंग फैक्टर के रिगार्डिंग भी, और, और कितना बार में इकोनॉमिकली कितना बार में भरा जा सकता है एक शॉवेल के द्वारा, तो तीन से पांच बार में अगर भर देता है शॉवेल डंपर को तो वो इकोनॉमिकल है। तो हमने ये सब, सब कुछ ही देख लिया। ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन पे देखते हैं। सिक्स था ये, नेक्स्ट चलते हैं सेवन पे। ठीक है, सेवन नंबर क्वेश्चन देखते हैं क्या बोल रहा है सेवन नंबर क्वेश्चन। हम्म, सेवन नंबर क्वेश्चन क्या बोल रहा है, सेवन नंबर क्वेश्चन बोल रहा है which of this is not the function of hydraulic dipper shovel. ठीक है, तो हाइड्रोलिक डिपर शॉवेल का कौन सा इनमें से फंक्शन नहीं है। ठीक है, तो हाइड्रोलिक डिपर शॉवेल क्या करता है, वो क्राउडिंग करता है। ठीक है, वो पुशिंग करता है, पुश करके अपना बकेट को फिल करता है। ड्रैगिंग तो उसका फंक्शन नहीं है। ठीक है, वो ड्रैग करके तो अपना बकेट को फुल, अ, फिल नहीं करता है, तो ड्रैगिंग ही हो जाएगा। ड्रैगिंग मतलब क्या होता है, ड्रैगिंग मतलब होता है पुलिंग। ठीक है, खींच के, ठीक है, बकेट को दूर मार के खींच के भरता है। तो ये काम तो बैकहो शॉवेल का है, ना कि हाइड्रोलिक डिपर शॉवेल का। तो हाइड्रोलिक डिपर शॉवेल का काम कौन कौन सा है, वो क्राउडिंग कर सकता है। ठीक है, नेक्स्ट वो स्विंग, स्विंग कर सकता है। ठीक है, स्विंग तो दोनों ही करते हैं, प्रोपेलिंग भी दोनों करते हैं, लेकिन क्राउडिंग और ड्रैगिंग में अंतर है, जो कि क्राउडिंग हमारा करता है hydraulic dipper shovel, but dragging हमारा करता है हाइड्रोलिक बैकहो शॉवेल। सही है, तो इसमें जो हमारा आंसर है वो हो जाएगा हमारा ड्रैगिंग। ठीक है, ये आंसर हो जाएगा हमारा।
ठीक है, तो ड्रैगिंग इज आवर आंसर. ठीक है, नीचे लिख भी दिया गया है आपको, ठीक है, स्टार बना के यहाँ पर लिख दिया dragging is the working function of hydraulic backhoe shovel. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है, ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या बोल रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है कि cycle time of, uh, cycle time of excavator machine involves which of the following as a factor. ठीक है, एक्सकावेटर मशीन में कौन कौन सा मशीन आ जाता है, एक्सकावेटर मशीन में हमारा शोवेल आ गया, ठीक है, तीनों ही शोवेल आ गए, backhoe, hydraulic backhoe shovel, hydraulic dipper shovel, rope shovel, तीनों ही आ गए। नेक्स्ट कौन सा आ जाता है, कंटिन्यूअस, कंटिन्यूअस बोल रहा हूँ, सरफेस, सरफेस माइनर हमारा आ जाता है, ठीक है, सरफेस माइनर आ जाता है, सरफेस माइनर आ जाता है। नेक्स्ट कौन सा आ जाता है, ड्रैग लाइन आ जाता है हमारा, ठीक है। नेक्स्ट कौन सा आ जाता है, बकेट व्हील एक्सकावेटर आ जाता है। तो ये सब क्या है हमारे एक्सकावेटर है, ठीक है, ये सब हमारे क्या है, एक्सकावेटर है, ठीक है। तो बोल रहा है कि cycle time of excavator machine involves which of the following as a factor. तो इन सब मशीन में कौन सा फैक्टर इसमें इन्वॉल्व है, बकेट फैक्टर, बकेट फैक्टर तो इन्वॉल्व नहीं है। स्वेल फैक्टर, स्वेल फैक्टर तो हम लोग कब, अ, कब हम लोग कंसिडर में लेते हैं, जब वो इंस्टीट्यूट स्टेट में रहता है, जो ब्लास्टर के बाहर आता है, तो उसका जो, अ, रेशियो रहता है उसको हम लोग स्वेल फैक्टर बोलते हैं। पाउडर फैक्टर, ब्लास्टिंग में, अ, जो एक्सप्लोसिव यूज होता है, कितना खर्च हुआ, ठीक है, तो उसको हम लोग बोलते हैं पाउडर पाउडर फैक्टर बोलते हैं। लेकिन स्विंग फैक्टर क्या होता है कि टर्न टेबल के अलोंग जो मूव करता है, ठीक है, रोटेट करता है 360 डिग्री में, उसे हम लोग स्विंग फैक्टर बोलते हैं, ठीक है। तो वो हमारा शोवेल में भी होता है, सरफेस माइनर में भी होता है, ड्रैग लाइन में भी होता है और बकेट व्हील एक्सकावेटर में भी होता है, ठीक है। तो जब हम लोग टाइम साइकिल को कैलकुलेट करते हैं तो स्विंग फैक्टर को कंसिडर में लेते हैं, ठीक है। तो ये वाला आंसर हमारा सही है, ठीक है, तो ये भी वाला आंसर सही है हमारा स्विंग फैक्टर। इसी को हम लोग कंसिडर, कंसिडर करते हैं during calculating the time cycle, ठीक है। नेक्स्ट देख लेते हैं, नेक्स्ट में हमारा क्या है, नेक्स्ट में है which of, which type of shovel is used in extraction of developed coal pillar in mechanized coal, uh, in mechanized open cast mines. ठीक है, तो डेवलप्ड कोल पिलर का जब हम एक्सट्रैक्शन करते हैं मैकेनाइज्ड ओपन कास्ट माइन में, तो कौन सा शोवेल का यूज करते हैं, इसको हम लोग बहुत बेहतरीन अंदाज में देखे हैं, ठीक है। एक टॉपिक भी लिए थे इस, इसका ऊपर में, extraction of developed coal pillar by open cast mines, ठीक है। तो इसका हम लोग अच्छी तरीके से देखे थे और उस केस में क्या देखे थे कि हाइड्रोलिक डीपर शोवेल को पिलर के ऊपर बैठा देते हैं, ठीक है, वो कोल का पिलर को प्रूव करते करते, ठीक है, कहाँ कहाँ पिलर है, कहाँ पर गैलरी है, उस तरीके से प्रूव करते हुए वो कोल का पिलर पे ही सीट ऑन करता है, बैठता है उसका ऊपर और नीचे से कटिंग करता है, ठीक है। तो हाइड्रोलिक बैकहो शोवेल ही इस तरह का काम कर सकता है कि पिलर पर बैठ के नीचे कट, कट कर सकता है, तो यही वाला उसका आंसर है, ठीक। ये ओपन कास्ट वर्किंग में अच्छी तरीके से डिस्कस की गई थी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन कौन सा, क्वेश्चन नंबर 10 में क्या बोल रहा है, ठीक है, क्वेश्चन टेन क्या बोल रहा है, क्वेश्चन नंबर टेन बोल रहा है which of the following is not a working mechanism of hydraulic backhoe shovel. ठीक इसी तरह का उलट उलट क्वेश्चन था, प्रीवियसली आया था कि which of the following is not the working mechanism of hydraulic dipper shovel. उस केस में क्या था हमारा ड्रैगिंग, क्योंकि वो हाइड्रोलिक डिपर शोवेल हमारा ड्रैगिंग नहीं करता है। तो सेम क्वेश्चन यहाँ पूछा which of the following is not the working mechanism of hydraulic backhoe shovel. तो हाइड्रोलिक बैकहो शोवेल हमारा क्या करता है, वो ड्रैगिंग करता है, क्राउडिंग नहीं करता है, ठीक है, वो पुशिंग फोर्स नहीं लगाता, वो कुदाल जैसा काम करता है, वो दूर में हम कुदाल को मारते हैं और खींच देते हैं, ठीक है, तो खींचना को हम लोग ड्रैगिंग बोलते हैं। तो ड्रैगिंग सही है, स्विंगिंग सही है, ठीक है, प्रोपेलिंग सही है, लेकिन क्राउडिंग सही नहीं, ठीक है। क्राउडिंग कौन कौन करता है, क्राउडिंग हमारा जो बेलचा होता है, बेलचा क्राउडिंग करता है, उसे हम पुशिंग करते हैं, ठीक है। तो क्राउडिंग पुशिंग फोर्स होता है जो कि हमारा हाइड्रोलिक बैकहो शोवेल नहीं करता, ठीक है। लेकिन ऐसा बात नहीं कि उसके पास क्राउडिंग फोर्स नहीं होता, वो क्राउडिंग फोर्स होता है, वो क्राउडिंग फोर्स लगा सकता है, लेकिन वो उससे जो मटेरियल को एक्सकवेट करने का काम होता है, कट करने का काम होता है, वो कट नहीं कर सकता, क्योंकि उसका जो उसका जो कटिंग टीथ होता है वो होता है इक्विपमेंट की तरफ होता है, और इक्विपमेंट की तरफ जब वो कटिंग करेगा तो उसे हम लोग ड्रैगिंग बोलेंगे, क्योंकि वो खींचेगा उससे। पुश जब करेगा तो वो अपना बैक एंड से करेगा पुश, ठीक है, बैक एंड जो इसका इससे ये वाला है, इससे वो है ना पुश करेगा, ठीक है, तो इसे पुश कर सकता है। तो इस पुशिंग फोर्स को क्राउडिंग बोलता है, तो क्राउडिंग फोर्स है, लेकिन टीथ इसका कहाँ पे है, टीथ तो इसका आगे की तरफ है, ठीक है, तो काम तो इसका आगे से होगा, ठीक है, कटिंग तो ये आगे से करेगा, पीछे से ही पुश कर सकता है, लेकिन पुश करके क्या क्या ही कर लेगा, कुछ नहीं होगा इससे पुश से। तो इसलिए इसके पास ये crowding crowding mechanism, working working mechanism में इसका क्राउडिंग नहीं आता, ठीक है, इसका वर्किंग मैकेनिज्म में ड्रैगिंग आता है, ठीक है। तो ये कंसेप्ट आपको क्लियर हो गया होगा, ठीक है। एक क्वेश्चन हमारा बच गया था, कौन सा क्वेश्चन नंबर फाइव शायद बचा था, ऑपरेटिंग पैरामीटर, ठीक है, ये ऑपरेटिंग पैरामीटर बच गया था, इसे हमने बोला था कि बाद में डिस्कस करें, ठीक है, क्योंकि इसके लिए हमें दूसरा फिगर पे जाना पड़ता है, ठीक है। तो ऑपरेटिंग पैरामीटर ऑफ शोवेल क्या क्या है, ठीक है, ऑपरेटिंग पैरामीटर ऑफ शोवेल क्या क्या है, फर्स्ट ऑफ ऑल हम थोड़ा सा समझ लेते हैं, उसके बाद डायग्राम में चलते हैं। कटिंग हाइट, ठीक है, एक जो इक्विपमेंट होता है, ठीक है, एक जो ये हमारा इक्विपमेंट है, ये अपने बकेट से कितने दूर तक कट कर सकता है, ठीक है, ये अपने बकेट से कितने कितने दूर तक ये कट कर सकता है, ठीक है, तो उसको हम लोग क्या बोल देंगे, कटिंग हाइट बोल देंगे। यहाँ पर यहाँ पे ये फ्लोर हो गया, तो ये कट कहाँ तक कर सकता है, ये मान लीजिए यहाँ तक कट कर सकता है, ठीक है, ये यहाँ तक कट कर सकता है, ठीक है। तो जहाँ से ये स्विंग करता है, ठीक है, जहाँ से ये स्विंग करता है, ठीक है, वहाँ से इसका जो डिस्टेंस हो जाएगा ये हमारा हो जाएगा कटिंग रेडियस, सी आर बोल देते हैं इसे, कटिंग रेडियस, ठीक है। और इसी के साथ रिलेटिव में क्या आ जाता है, कटिंग हाइट, ठीक है, ये अब हाइट कितने दूर तक कट कर सकता है। तो मान के चलिए कि इसका जो टीथ है, इसको हम इरेज कर देते हैं, इसका जो टीथ है, ठीक है, इसका टीथ ऐसा है, ठीक है, ऐसा ऐसा टीथ है, तो इसका टीथ कहाँ तक पहुँच रहा है, इसका टीथ पहुँच जा रहा है यहाँ तक, ठीक है। तो इसका जो कटिंग नहीं, कटिंग रेडियस, कटिंग रेडियस इसका टीथ तक हो जाएगा, ठीक है, कटिंग रेडियस इसका टीथ तक हो जाएगा।
ठीक है, कटिंग रेडियस जो होगा इसका वो तित तक आ जाएगा इसका, ठीक है, तित तक आ जाएगा, तित तक आ जाएगा कटिंग रेडियस, ठीक है। आप क्या, आप क्या, आप क्या बोलना चाह रहे थे, आप बोलना चाह रहे हैं कटिंग हाइट देख लेते हैं, ठीक है, कटिंग कटिंग दोनों एक साथ देख लेते हैं, फिर डंपिंग डंपिंग एक साथ देख लेते हैं। तो कटिंग रेडियस, कटिंग रेडियस का तित तक आ जाएगा, ये कट, कट कर सकता है, रेडियस वहां तक कट कर सकता है, ठीक है। नेक्स्ट देख लेते हैं कटिंग हाइट इसका, ठीक है, कटिंग हाइट इसका देख लेते हैं। कटिंग हाइट ये मान लीजिए कि यहाँ तक कट, कट कर, कर पा रहा है, ठीक है। कटिंग हाइट इसका दूसरे कलर से दिखा देते हैं, कटिंग हाइट इसका मान लीजिए यहाँ से, यहाँ से लेकर ये फ्लोर तक, ठीक है। तो ये कटिंग हाइट हो गया, सी एच कर देते हैं इसे, सी एच, समझ में आ रहा होगा, ठीक है। कटिंग हाइट का, कटिंग हाइट इसका ये हो गया। अब क्या आ जाता है, अब आ जाता है डंपिंग रेडियस और डंपिंग हाइट, ठीक है। तो सी आर और सी एच समझ गए, इसे हम इरेज करते हैं। डंपिंग हाइट और डंपिंग रेडियस, मान लीजिए कि एक डंपर है जो यहाँ खड़ा है, ठीक है, यहाँ खड़ा है, ये अपना बकेट को इस साइड मूव किया और यहाँ के डंप कर, ठीक है। ये अगर यहाँ खड़ा होता तो क्या डंप कर पाता, नहीं कर पाता। यहाँ पर है तो कर दे रहा है, तो पैरामीटर है, रिस्ट्रिक्शन है, कुछ इसका बैरियर है कि यहाँ यहीं तक कर सकता है, क्योंकि इसका जो लेंथ है, इस, जो इसका बूम का लेंथ है वो वहाँ वहीं तक जाएगा। ये जो रेडियस हो जाएगा यहाँ से, ठीक है, ये जो रेडियस हो जाएगा ये क्या हो जाएगा इसका डंपिंग रेडियस, डी आर कर देते हैं इसे, ठीक है, डंपिंग रेडियस। अब समझ के देखिए कि, अब समझ के देखिए कि एक डंपर है जो काफी काफी बड़ा है, ठीक है, बहुत बड़ा, इतना बड़ा वाला डंपर है, जिसका हाइट बहुत ऊंचा है, इसका बकेट वहां तक पहुंच ही नहीं रहा है, उसका हाइट तक पहुंच ही नहीं रहा, तो क्या ये डंप कर पाएगा, नहीं कर पाएगा। तो इसका भी एक रिस्ट्रिक्शन है इसका कि हाँ इसका इतना होना चाहिए हाइट कि यहाँ तक ये पहुंच जाए आराम से, ठीक है। तो जिस हाइट तक इसका बूम पहुंच जाएगा उसको हम लोग बोल देंगे डंपिंग रेडियस, डंपिंग हाइट, ठीक है। तो चार पैरामीटर हो गए, D H, D R, dumping height, dumping radius और कटिंग हाइट, ठीक है, कटिंग हाइट और कटिंग रेडियस, ठीक है। यहाँ से हम समझ गए। अब चलते हैं फिगर में देख लेते हैं, ठीक है, फिगर में देख लेते हैं। ये इसके चार पैरामीटर्स थे, ठीक है। इसी तरह के चार पैरामीटर्स ड्रैग लाइन वगैरह में भी होंगे, जब आएगी तो दिखाई जाएगी वो आपको, ठीक है। पैरामीटर देखिए इसका, तो चार पैरामीटर है, ये चार पैरामीटर सभी शोवेल्स में होंगे, ठीक है, सभी सभी शोवेल्स के लिए है ये। तो ये आपको दिखाया जा रहा है dumping radius, first of all देख लीजिए, नहीं आप first of all cutting height और कटिंग रेडियस देख लेते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल कटिंग हम रेडियस देखते हैं। कटिंग रेडियस देखिए, ये जहाँ से मूव करता है, यहाँ से लेकर कहाँ तक है, इसका जो तिथ है तिथ तक है, ठीक है। डंपिंग रेडियस कहाँ तक दिया है, डंपिंग रेडियस उससे छोटा दिया, जहां तक इसका बकेट ओपन होता है, यहीं तक दिया डंपिंग रेडियस, यहाँ से, यहाँ से लेकर यहाँ तक दिया। तो समझ में आ रहा हो क्या है कि वहां से बकेट ओपन होता है, ठीक है। कटिंग तो तीथ उसका लंबा है तो इसलिए इसका तीथ उसका लंबा है तो क्या हुआ कि वो दूर तक कटिंग कर सकता है, लेकिन डंपिंग कहाँ से कर सकता है, उसका जहाँ से खुलेगा बकेट वहीं से करेगा। ये ये बॉटम डिस्चार्जिंग नेचर का था तो यहाँ से, यहाँ से कर देगा। तो ये जो इसका लेंथ रहेगा यहाँ से जहाँ से ये मूव कर रहा है, ठीक है, ये इसका तो ये इसका हो जाएगा डंपिंग रेडियस। और इसका जो कटिंग, जो digging, digging radius that is cutting radius जो होगा वो तित तक होगा, तित से होगा, ठीक है, तित से थोड़ा सा बड़ा रहेगा, ठीक है। ये फिगर के माध्यम से आपने देख लिया। नेक्स्ट, ये दो, दो पैरामीटर डिस्कस हो गए। अब, अब हम लोग देख लेते हैं कटिंग हाइट और डंपिंग हाइट, ठीक है, कटिंग हाइट और डंपिंग हाइट देखना। तो डंपिंग हाइट तो आपका देखिए ये वाला जो है, ठीक है, ज़्यादा ऊंचा अगर करेंगे तो मटेरियल से गिरना, गिरना शुरू हो जाएगा, ठीक है, स्पिलेज शुरू हो जाएगा। तो एक लेवल तक यहाँ तक हम अच्छी तरीके से डंपिंग कर सकते हैं। तो फ्लोर से यहाँ तक हो गया हमारा डंपिंग हाइट, ये आपको डंपिंग हाइट दिख रहा होगा, मैक्सिमम डंपिंग हाइट, ठीक है। नेक्स्ट हम देख लेते हैं इसका कटिंग हाइट, ठीक है, कटिंग हाइट देख लेते हैं। कटिंग हाइट देखिए इसका ये कट करने के लिए ये बहुत दूर तक जाके किसी भी एंगल तक ये जाके और कटिंग कर सकता है, ठीक है। उसमें स्पिलेज का कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन इसमें क्या है कि स्पिलेज का प्रॉब्लम है, इसमें स्पिलेज का कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, तो क्या है कि कटिंग यहाँ से आराम से हम कर सकते हैं। तो यहाँ तक हमारा जो कटिंग का हाइट ये यहाँ से लेके फ्लोर तक आ गया, ठीक है, ठीक है। तो फ्लोर तक ये यहाँ से लेके फ्लोर तक कटिंग का हाइट आ गया सी एच। तो चारों ही पैरामीटर आपने अच्छी तरीके से देख लिए। डंपिंग रेडियस क्या होता है, ठीक है, डंपिंग रेडियस कम होगा dump, cutting, cutting radius that is digging, digging radius से, और जो हमारा डंपिंग हाइट होगा वो डंपिंग हाइट कम रहेगा कटिंग हाइट से, ठीक है, क्योंकि कटिंग हाइट को किसी भी एंगल पर काटो कितना भी ऊंचा करके फर्क नहीं पड़ता, लेकिन डंपिंग हाइट को अगर हम थोड़ा सा बढ़ा देते हैं एक मैक्सिमम से तो उसका मटेरियल स्पिलेज होना शुरू हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि वो एंगल पर टर्न हो जाएगा, ठीक है। तो ये चारों पैरामीटर हमने अच्छी तरीके से देख लिया है, ठीक है। अब हम आते हैं क्वेश्चन पर और देखते हैं उसका आंसर क्या होगा, ठीक है। तो पांच नंबर में था ऑपरेटिंग पैरामीटर ऑफ शोवेल, ठीक है। ऑपरेटिंग पैरामीटर ऑफ शोवेल क्या था हमारा, कटिंग हाइट है, ठीक है, कटिंग हाइट, डंपिंग हाइट भी है, कटिंग रेडियस भी है, डंपिंग रेडियस, तो सभी इसका पैरामीटर्स हैं। तो all the above are correct regarding this statement, ठीक है, तो सारे ही करेक्ट हो गए हैं। तो आज हमने क्या किया कि टोटल ही जो हमारा शोवेल था बैकहो शोवेल के ऊपर और थोड़ा सा अदर शोवेल के ऊपर भी क्वेश्चंस देख लिए हैं। कल हम लोग क्या करेंगे कि डील करेंगे और भी जो शोवेल्स बच गए हैं, टिपर शोवेल और जो हमारा शोवेल बच गया है उधर रोप, रोप शोवेल, उसके भी क्वेश्चंस वगैरह देखेंगे और उसका भी कंसेप्ट को अच्छी तरीके से समझेंगे, ठीक है। चलिए आज के क्लास को यहाँ एंड करते हैं।